Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड क्या कराया जाता है, बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके बच्चों। सो लास्ट क्लास में हमने सीट खत्म किया था। मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि जो कहानी मैंने आपको समझाई वो आज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। आज हम एक नया टॉपिक तो नहीं है, पर क्योंकि एनसीईआरटी में दिया हुआ है इसलिए हम लोगों को ये सेपरेटली डिस्कस करना पड़ेगा। जिन बच्चों ने मेरी क्लास पहले की अच्छे से लगाई हुई है उन बच्चों को ये कहानी अच्छे से समझ में आएगी, क्योंकि आपको मैं बताऊं कि ये जो टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं उसका ऑलरेडी 30 टू 40 50% हिस्सा मैं पहले ही पढ़ा चुकी हूँ। पर चिंता की बात ना को, मैं आज यहाँ पर वो सारी चीज़ें फिर से एक बार डिस्कस कर रही हूँ। पर अगर मेरे, मेरा ये मानना है कि अगर आप पहले के लेक्चर्स लगाओगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए होगा, क्योंकि आपके जिन लोगों ने भी पूरे flower का मेरा लेक्चर दोनों देखा होगा, मैं ये गारंटी से कह रही हूँ कि ये कहानी आज जो मैं समझाऊंगी अच्छे से समझ में आ जाएगी। ठीक है, so let's start with the description of some typical families of the flowering plant. ठीक है, तो शुरू करते हैं। फैमिलीज जो है वो हम लोगों को कौन-कौन सी पढ़नी है, सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं। अच्छा, ये फैमिलीज क्या होती हैं, ये आपको पता है कि सबसे बड़ा ग्रुप कौन सा होता है, किंगडम, फिर फाइलम, फिर क्लास, फिर ऑर्डर, फिर फैमिली। तो बेसिकली हमको कौन-कौन सी फैमिलीज डिस्कस करनी है आज, वो मैं पहले आपको बता दूं। ठीक है, कौन-कौन सी फैमिलीज हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले we are going to talk about the Fabaceae family. ठीक है, फेबेसी के बारे में हम बात करेंगे। फेबेसी के बाद हम लोग बात करेंगे सोलेनेसी के बारे में। ठीक है, सोलेनेसी के बाद हम बात करेंगे किसके बारे में, लीलिएसी के बारे में। ठीक है, और उसके बाद हम लास्ट में बात करेंगे ब्रासिकेसी के बारे में। अगर आप अपनी एनसीईआरटी को मानते हैं और आप, आ, मेरी बातों को समझते हैं तो आपको मैं बता दूं कि ब्रासिकेसी जो है इसका डिस्क्रिप्शन आपके एनसीईआरटी में बहुत लॉन्ग दिया नहीं हुआ है। ब्रासिकेसी का थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, तो इसको हम आखिरी में बात करेंगे। ब्रासिकेसी एकदम आखिरी में करते हैं। ठीक है, आज हम इस चार, इन चारों फैमिलीज के बारे में आज के लेक्चर में बात करेंगे। Fabaceae, Solanaceae, Liliaceae and Brassicaceae. Done हो गया, समझ में आ गई बात। Now what we have to learn, ठीक है, हमको लर्न क्या करना है इन फैमिलीज में, what we have to learn, क्या करना है हमें लर्न, वो अब आप ध्यान से समझिए क्या लर्न करना है। चलो देखते हैं। हमें सबसे पहले हमें इन फैमिलीज में सबसे पहले बच्चों क्या क्या डिस्कस करना है, हमें डिस्कस करना है इनका floral formula. Floral formula discuss करेंगे हम लोग, ठीक है। फ्लोरल फॉर्मूला जब हम इसका लिख लेंगे तो इस फ्लोरल फॉर्मूला की सहायता से we need to draw the diagram. तो हम क्या डायग्राम ड्रॉ करेंगे, फ्लोरल डायग्राम। और जिन बच्चों ने पहले मेरी क्लास लगा रखी है वो ऑलरेडी ये जान रहे हैं कि फ्लोरल डायग्राम और फ्लोरल फार्मूला मैडम किस बारे में बात कर रही हैं। तो अभी मैं आगे लेक्चर में नए बच्चों के लिए भी बताऊंगी। और बेटा मेरे बच्चों, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हमको याद करनी है वो है इनके एग्जाम्पल्स। जो ना तुम याद करेगा एग्जाम्पल तो तुमको कभी इन फैमिलीज के सवाल नहीं बनेंगे। और ये याद रखना कि इस चैप्टर में फैमिलीज से कभी ऐसा होता ही नहीं है कि सवाल ना आए, सवाल तो आपको आएगा। अब ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम कान को ऐसा पकड़ते हो या ऐसा पकड़ते हो। आज मैं आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी कहानियां भी सुनाऊंगी पर्टिकुलर फैमिली के बारे में, जिससे आप उसके कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और उनके एग्जाम्पल याद कर पाएं। सो लेट्स स्टार्ट, श्री गणेश करते हैं इन फैमिलीज का। चलो आ जाओ मेरे लाल, क्या बोला मैंने? हाँ जी, चलिए सबसे पहले we are going to talk about what is a floral formula. ठीक है, देखो फ्लोरल फॉर्मूला मेरे बच्चों, फ्लोरल फॉर्मूला, फ्लोरल फॉर्मूला और साथ ही साथ एक और चीज मैं साथ ही में इसी के ले लेती हूँ, फ्लोरल डायग्राम। ध्यान से समझिएगा मेरी बात, ठीक है। फ्लोरल फॉर्मूला या फ्लोरल डायग्राम, अगर मैं किसी flower को ऊपर से देखूं तो मुझे उसमें क्या दिखाई देता है? मुझे कुछ नहीं दिखाई देता, मुझे तो भैया ऐसी ऐसी लाइंस दिखाई देती हैं, है ना। अगर मैं किसी flower को देखूं तो मुझे भैया बस ऐसी ऐसी लाइंस दिखाई देती हैं। और आज तक मैडम कसम से, माँ कसम जो है धरती माता की कसम, हमको ये समझ नहीं आया कि ये जो ये जो चीज है ये है क्या, है ना। मैडम हम जब flower को देखते हैं तो हमें ऐसा कुछ नजर आता है और धरती माता की कसम आज तक हमें ये नहीं समझ में आया ये है क्या, है ना। मैं जानती हूँ परेशानी होगी क्योंकि 11th क्लास में जब मैं पढ़ती थी स्कूल में तो मैं सच बताऊं आपको बहुत ही बकवास पढ़ाते थे वो। और मैं बताऊं Morphology का चैप्टर ही उनने छोड़ दिया था। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि Morphology का चैप्टर, अच्छा एक्चुअली वहाँ ऐसा होता था ना मेरे स्कूल में, जबकि मैं एक बहुत ही अच्छे रिनाउंड स्कूल में पढ़ती थी, फिर भी Morphology का चैप्टर तो टीचरों को भी अच्छे से समझ में आता, तुम तो मेरे लाल हो, ठीक है, और तुम्हें मैं पढ़ा रही हूँ, गर्व करना इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो वहां पर क्या होता था कि टीचर चैप्टर ही स्किप मार देते थे, ये पढ़ लेना ये पढ़ लेना, लपेटा लपेटी करके लपेट के भगा देते थे हम लोगों को। फिर जब नीट में जब हम लोग आए, जब ट्वेल्थ के बाद हमने नीट दिया, तो हमें ऐसा लगा कि जीवन हाय हाय ये भी होता है क्या, ऐसा भी होता है क्या, ऐसा भी होता है क्या। उसके बाद जब हमने जब हमने खुद से पढ़ा, जब अच्छे टीचर्स के कांटेक्ट में आया और जब उनने डिटेल से पढ़ाया, डिस्क्रिप्शन से पढ़ाया, तब हमको ये समझ में आया कि भैया Morphology एक बहुत ही आसान Chapter है जिसको हम बहुत हवा बना के बैठे रहते थे। और तुमको जिन लोगों ने भी Morphology के मेरे लेक्चर लगाए होंगे उनको ये पता होगा कि Morphology एक बहुत ही आसान Chapter है जिसको हम बहुत बड़ा भूतनी समझते थे, चुड़ैली समझते थे, पर वो है कुछ नहीं, वो बहुत ही आसान सी चीज़ है, ठीक है। सो, हम जब भी किसी flower को ऊपर से देखते हैं तो हमें कुछ ऐसा ऐसा दिखता है, ऊपर से पेटल दिखते हैं, नीचे से सेपल दिखते हैं, पर हमको आज तक नहीं समझ में आया कि ये अरेंज कैसे होते हैं, ठीक है। So floral diagram is what it is, the it is just a representation of the floral part into the diagram. मेरी बात समझे आप क्या बोला मैंने? अगर तुमसे बोला जाए कि <clears throat> शिप्रा मैम का एक फॉर्मूला लिखो, ठीक है, तो तुम कैसे लिखोगे कि मैडम का अगर मुझे एक फॉर्मूला लिखना है तो मैं लिखूंगी एल टू, लेग्स टू दिखाई देते हैं मैम, क्यों मुझे दिखाई देता है हेड, हैंड्स टू, ठीक है। मैडम के मुझे जो आपका क्रेनियम है वो कितना दिखाई दे रहा है, एक, तो एक लिख देती हूँ। ईयर कितने दिखाई दे रहे हैं, दो, तो मैं लिख देती हूँ इतना। तो इस तरीके से मैम को तुम इस फ्लोरल फॉर्मूला में या मैडम के फॉर्मूला पे फिट कर दिए, डन है। पर अगर मुझे इसी फॉर्मूला को बनाना हो कैसे, तो मैंने बनाया लेग टू, ठीक है, ये बना दिए मैंने लेग टू, ठीक है। तो इस तरीके से हम चीजों को डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के रूप में भी देख सकते हैं। तो अगर मैं किसी फ्लोरल पार्ट को ऊपर से देखूं और अगर मैं उसे आ, आ, क्या करूं, एक फॉर्मूला का रूप दे दूं, तो इसे कहते हैं फ्लोरल फॉर्मूला। और जब मैं इसी फ्लोरल फॉर्मूला को एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन दे देती हूं, then this is called as floral diagram. मेरी बात समझे आप क्या बोला मैंने? और समझाती हूँ, देखिएगा ध्यान से। देखो, अगर मैं एक flower बनाऊं, ध्यान से देखेंगे मेरे बच्चे, क्योंकि अगर तुम नहीं देखेगा मेरी बात तो फिर तुमको समझ में नहीं आएगा और फिर तुम जो है बोलेगा कि मैडम तुमने अपने आप को हमको पढ़ाया नहीं, ठीक है। चलो भैया देखो, ये है हमारा थैलेमस, डन है, ये हमारा है थैलेमस, डन है, ठीक है। और इस थैलेमस के ऊपर मेरे बच्चों क्या लगे होते हैं, फ्लोरल पार्ट्स लगे होते हैं। अब अगर मुझे फ्लोरल पार्ट को रिप्रेजेंट करना हो तो ये फ्लोरल पार्ट में सबसे आउटर डायरेक्शन में क्या लगा होता है मेरे बच्चों, सेपल्स। ध्यान समझते रहना, ये एक flower बना रही हूँ, flower के थैलेमस पे, दिस इज द थैलेमस. अगर आपको याद होगा, अगर आपने मेरा flower, flower का डायग्राम लगा होगा, लगाया होगा flower का लेक्चर, तो आपको याद होगा। अगर थैलेमस के ऊपर सारे फ्लोरल पार्ट लगे होते हैं, जो आउटर साइड, सबसे आउटर, सबसे किनारे जो हरे कलर का आपको दिखाई देता है, अगर आप चाइना रोज का flower अपने दिमाग में रखें तो जो हरा हरा कलर का बाहर की ओर लगा रहता है, इसको हम कहते हैं सेपल। क्या दिखाई कहते हैं बच्चों, सेपल। डन हो गया। उसके बाद मुझे लाल लाल सुंदर सुंदर सी पंखुड़ियां इसके अंदर दिखाई देती हैं। अब मैं बहुत सुंदर बनाने की कोशिश नहीं करूंगी क्योंकि मुझे इसे मिस वर्ल्ड कंपटीशन में तो भेजना नहीं है, मुझे तुम्हें समझाना है तो मैं बता रही हूँ। सेपल के अंदर हमारे पास होते हैं पेटल्स, डन है, ये समझ में आई बात, पेटल्स होते हैं। और मेरे बच्चों, ठीक है, मेरे प्यारे बच्चों, देखो ध्यान से मैं क्या बोल रही हूँ, ठीक है, ये होता है हमारा स्टेमन।
याद होगा अगर आपको स्टेमन, ठीक है, दिस इज स्टेमन। देखिए ये सब ना रिवीजन है तो इसमें मैं बहुत ज्यादा फोकस नहीं करूंगी, ये ऑलरेडी मैं पढ़ा चुकी हूँ। और सेंटर पे मेरे बच्चों क्या होती है, होती है ओवरी। डन हो गया, ये होती है ओवरी। अब मेरे प्यारे बच्चों जो आज की क्लास में this is a very bad representation but let it be, अभी हमको ये नहीं देखना है कि कितना घिना बना है, ये कितना गंदा बना है, अभी अपने को देखना है कि है क्या क्या। देखो अब ये है एक flower का, मैंने क्या देखा, flower है। अगर मैं ऊपर से देखूं तो मुझे क्या क्या दिखाई देता है वो आप ध्यान से समझना, ठीक है ना। यहां पर मैं देखूं तो वन टू थ्री फोर सेपल, ठीक है, दिखाई देते हैं। और अगर आपको याद होगा so the whorl of sepal is called as calyx, ठीक है। सेपल के ग्रुप को हम क्या कहते हैं, कैलिक्स। पर प्रॉब्लम ये है ना बच्चों को, कैलिक्स को आप सी से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, कैलिक्स को आप रिप्रेजेंट करते हैं के से। समझ गए लिए क्या बोला मैंने? सबसे आउटर जो वर्ल होता है उसको आप कहते हैं कैलिक्स, ठीक है। Calyx is the group of sepal या the group of sepal is called as calyx. Calyx को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं and the group of petals is called as corolla, ठीक है। महंगी सुंदर गाड़ी होती है कोरोला, तो सुंदर सुंदर जो चीजें होंगी उनको आप कोरोला कहते हैं। And we can represent the corolla by the C. Done हो गया, ये समझ में आया। सो कैलिक्स को आप रिप्रेजेंट करेंगे मेरे प्यारे बच्चों के से, कोरोला को आप रिप्रेजेंट करेंगे सी से। समझे क्या बोला मैंने, ठीक है। अब ये है stamen and the group of stamen is called as मेरे बच्चों एंड्रोशियम, ठीक है। क्या कह सकते हैं, एंड्रोशियम कह सकते हैं। Androecium is the male part, हाँ मैम कह तो सकते हैं, ठीक है। तो एंड्रोशियम को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, एंड्रोशियम को हम रिप्रेजेंट करते हैं ए से। डन हो गया। एंड्रोशियम मतलब male part of the flower. अब ये मैं ऐसा क्यों लिख सकती हूँ, बाहर से अंदर क्यों की ओर क्यों नहीं लिख सकते बेटा? जब भी हम बोलते हैं एक flower लेते हैं और हम ये बोलते हैं कि वो मुझसे प्यार करता है, वो मुझसे प्यार नहीं करता, तो हम उसका एंड्रोशियम गाइनोशियम नोचने नहीं जाते, हम उसका सेपल पेटल ही नोचते हैं, ठीक है। तो हम हमेशा flower को बाहर से अंदर की ओर काउंट करेंगे और फ्लोरल फॉर्मूला भी वैसे ही लिखेंगे। डन हो गया। तो एंड्रोशियम को हम लिखते हैं ए से, डन। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है stamen, this is called as pistil. Female part को हम क्या कहते हैं बच्चों, पिस्टल। और इसको हम ग्रुप ऑफ पिस्टल या फीमेल पार्ट को हम कहते हैं गाइनोशियम। अब पिस्टल एक हो सकता है, दो हो सकता है, बहुत सारे हो सकते हैं। तो गाइनोशियम को हम रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों जी से, ठीक है। गाइनोशियम को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, जी से। ये समझ में आ गया आपको बात कि हम, अच्छा अंडरलाइन के मतलब बदल जाएंगे इसलिए मुझे अंडरलाइन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। ये हो गया। सो ये है फ्लोरल फॉर्मूला बनाने के लिए इनके सिंबल्स। आई बात समझ में, क्या बोला मैंने आपको, इन सिंबल का इस्तेमाल करना है, कोई भी ये बात नहीं भूलेगा और जो भी ये बात भूलेगा काम गड़बड़ हो जाएगा। डन हो गया, समझ में आई बात। अब ये तो रिप्रेजेंट हो गया, पर अगर मैं सबसे पहले, ठीक है, अगर मैं किसी भी flower को सबसे पहले देख रही हूं तो पता है मुझे क्या दिखती है सबसे पहले, उसकी सिमेट्री।
मेरी बात ध्यान से समझना, जब भी मैं किसी flower को सबसे पहले देखूँगी मेरे लाल, तो मुझे दिखेगी उसकी सिमेट्री, है ना। तुम किसी भी आ, जानवर को या इंसान को देखते हो तो तुम सबसे पहले क्या देखते हो? मोटा है, पतला है, छोटा है, खोटा है, क्या ये देखते हो ना? सिमेट्री देखोगे, एनिमल्स को देखोगे तो उससे कंपेयर करोगे। तो सबसे पहले मैं देखूँगी सिमेट्री। और अगर आपको याद होगा तो सिमेट्री में मैंने आपको बताए थे दो सिमेट्री। एक बताया था मैंने एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री, ठीक है, जिसे आप रेडियल सिमेट्री भी कहते हैं और इसे आप इससे शो करते हैं। एक सिमेट्री मेरे बच्चों मैंने आपको बताई थी जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री, जो कि बायलेटरल सिमेट्री ह्यूमन बीइंग जैसी होती है flower की, ठीक है, और इसे हम परसेंटेज के साइन से शो करते हैं, ठीक है। तो बेटा जब भी हम किसी flower को देखेंगे तो हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या हम उसे रेडियली डिवाइड कर सकते हैं बहुत सारे इक्वल पार्ट्स में, या हम उसे सिर्फ सिंपल बीच से गुजारेंगे तो हम उसे दो इक्वल भाग में डिवाइड कर सकते हैं, बाकी रेडियल की तरह बहुत सारे पार्ट्स में नहीं। So this is the symmetry. तो जब हम किसी flower को देखते हैं तो सबसे पहले उसकी सिमेट्री ही आपको देखनी पड़ेगी। दूसरी चीज, जब हम flower को देखते हैं तो हम उसकी सेक्सुअलिटी देखते हैं कि भैया हमको ये बताइए, ठीक है, ठीक है, हमको ये बताना पड़ेगा कि क्या ये यूनिसेक्सुअल flower है या ये बाइसेक्सुअल flower है, ठीक है, यूनिसेक्सुअल flower है या ये क्या है, बाइसेक्सुअल flower है, ये भी आपको मैं पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। अगर वो बाइसेक्सुअल flower है मेरे बच्चों तो इसका साइन होगा ऐसा, मेल और फीमेल एक ही में है। अगर उसमें सिर्फ क्या है, फीमेल है तो साइन होगा ये, और अगर सिर्फ मेल है तो साइन होगा ये। समझ में आ गई बात? इतनी बात क्लियर हो गई कि किसी भी flower को देखते समय हम ये देखते हैं कि उसका सेक्सुअल बिहेवियर कैसा है, मेल और फीमेल दोनों एक साथ है या सिर्फ मेल है या फीमेल है। डन। ये हुआ, इतने सिंबल्स आपको समझ में आया कि सिमेट्री शो करो। सबसे पहले मेरे बच्चों क्या शो करोगे आप? सिमेट्री, फिर शो करोगे आप सेक्सुअलिटी, ठीक है, फिर आप क्या शो करोगे बच्चों, कैलिक्स, और फिर शो करोगे आप कोरोला, फिर शो करोगे एंड्रोशियम, और फिर शो करोगे गाइनोशियम। अगर मैं इसी चीज को एक फ्लोरल फॉर्मूला में आपको लिख के दूँ तो सबसे पहले आपने क्या शो करना है बच्चों, सबसे पहले आपने शो करना है सिमेट्री, फिर आपने शो करना है इसकी सेक्सुअलिटी, मेल है या फीमेल है कि दोनों एक साथ है, फिर आपने शो करना है कैलिक्स, फिर शो करना है कोरोला, फिर शो करना है एंड्रोशियम, फिर शो करना है गाइनोशियम। डन हो गया, डन हो गया। आ गई बात इतनी समझ में, है ना? प्यारे बच्चों को इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो ध्यान से, कुछ सिंबल हम लोग और देखते हैं, ठीक है, जिससे आप मेरे बच्चों को और ज्यादा क्लियर समझ में आ गई। अब एक एक करके देखेंगे। अगर मान लीजिए कैलिक्स है पांच, ठीक, तो सिर्फ ऐसे लिख दो, ठीक है, दूसरा पेज ले लेती हूँ ताकि मेरे बच्चों को समझ में आ जाए। सपोज दैट, देखो बना के दिखाती हूँ मैं अपने बच्चों को, ठीक है। सपोज दैट कैलिक्स को हमेशा ऐसे शो करते हैं, calyx is the whorl of sepals, ठीक है। Sepal is what? It is the outer covering of the flower, ठीक है। ये कितने दिख रहे हैं आपको कैलिक्स? इसमें मैम हमको दिख रहे हैं calyx 1 2 3 4, 4, डन। अब इसमें क्या है, ये फ्री है, अभी ये चारों एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं है, पर अगर मैंने इन चारों को आपस में जोड़ दिया तो ये क्या हो जाएँगे, के फोर का ब्रैकेट, ठीक है। ये समझ में आ गई। तो ये कौन सी ब्रैकेट लगा दिया, मतलब ये कौन सी कंडीशन है, फ्यूज्ड। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है बच्चों, मैंने बनाए अ, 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 मैंने बनाए दो अंदर और दो बाहर, समझे आप? मैंने बनाए दो अंदर और दो बाहर, दिख रहे हैं आप, और ये दोनों अलग-अलग हैं, तो इसको मैं कैसे लिखूँगी, के टू प्लस टू। पर अगर ये सारे एक दूसरे से फ्यूज होते, सारे एक दूसरे से फ्यूज होते तो मैं लिख देती के two plus two whole bracket, ठीक है। पर अब आपके साथ ये भी कंडीशन हो सकती है बच्चों, ध्यान से देखना, शिट, अब आपके साथ ये भी कंडीशन हो सकती है, ध्यान से देखना, हो सकता है कि ये जो, ये जो, ध्यान से देखना आप, है ना, ये देखो, देखो ये दिख रहा है आपको, हो सकता है कि नहीं, इतनी बात क्लियर होगा, बस इतना ही आपको समझना है, तो बहुत सारी चीजें समझाने के लिए डन हो गया। इस तरीके से आपको ब्रैकेट कब लगाना, हो सकता है कि दो आपस में फ्यूज हो, दो आपस में फ्यूज हो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। अगर दो आपस में फ्यूज हैं तो टू और प्लस टू ऐसा लिखो, दो आपस, दो दो फ्यूज हैं तो ऐसा लिखोगे, सारे चारों फ्यूज हो तो ऐसा लिखोगे, दो अंदर है दो बाहर है तो ऐसा लिखोगे, और चारों एक ही रो में है तो ऐसा लिखोगे। ये चीज कैलिक्स के लिए भी है मेरे बच्चों, ये चीज कोरोला के लिए भी है, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई। चलो अब आपकी फैमिलीज में आई थिंक शुरू कर सकती हूँ जो मुझे पढ़ानी है। देखो आ जाओ आ जाओ, कुछ बेसिक सी चीजें समझ लेते हैं। आइए आइए मेरे पास, यहाँ पर रो नहीं खींचती। सबसे पहली फैमिली जो है वो हम पढ़ेंगे ब्रासिकेसी, तो नहीं पढ़ेंगे पर ठीक है अब दिया है तो थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं ना, ठीक है। ब्रासिकेसी डन हो गया। उसके बाद बात करेंगे हम फिबेसी, सबसे पहले आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। और उसके बाद है सोलेनेसी, ठीक है। उसके बाद है लीलिएसी, डन है, ये चार फैमिलीज हैं। अब देखो ध्यान से, कुछ कॉमन कैरेक्टर्स के बारे में बात करेंगे। कुछ कॉमन, कॉमन कैरेक्टर्स जो सब में कॉमन है, कॉमन कैरेक्टर्स, ठीक है, डन। शुरू करें। ये है एक्टिनोमॉर्फिक, ये है एक्टिनोमॉर्फिक और ये है एक्टिनोमॉर्फिक। डन। तो मैडम आपने फिबिसी को क्यों छोड़ दिया? फिबिसी का एक एग्जाम्पल अगर आपको याद होगा पी, तो पी इज द जाइगोमॉर्फिक, ठीक है। अब समझेंगे आप दूसरा character sexuality. Sexuality bisexual, bisexual और बाइसेक्सुअल। डन, बाइसेक्सुअल समझ में आ गई बात, बाइसेक्सुअल, कोई दिक्कत? ओवरी, ओवरी, ओवरी या गाइनोशियम को हम कैसे शो करते हैं? जी से। जी जी लिख लूं सब, जी जी जी, डन। इन सब की ओवरी सुपीरियर है, इन सब की ओवरी सुपीरियर है। सुपीरियर को अगर हमें शो करना है तो हम उसके नीचे एक अंडरलाइन लगाते हैं। क्यों अंडरलाइन लगाते हैं? इस अंडरलाइन से हम ये बताते हैं कि तुम एक राजगद्दी में बैठी हुई हो और जिसकी वजह से तुम ऊपर हो। अगर आपको सुपीरियर, इंफीरियर और, अम, तीन टाइप की ओवरी, हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस और एपीगाइनस ओवरी पढ़नी है तो आप flower का, अ, जो है, अ, लेक्चर लगाओ। तो मैंने आपको पढ़ाया था कि सुपीरियर ओवरी कौन सी होती होती? सुपीरियर ओवरी वो ओवरी होती है जिसमें जो थैलेमस होता है उसका पार्ट थोड़ा ऊपर हो जाता है और ओवरी ऊपर चली जाती है। ये पढ़ाया था मैंने। ओवरी ऊपर चली गई, बाकी सारे फ्लोरल पार्ट नीचे आ गए, इसलिए हमें उसे नीचे अंडरलाइन करके शो करना पड़ता है बच्चों। डन हो गया, इतनी बात समझ में आ गई आपको, कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें। अब, अब इनके कुछ फेवरेट नंबर्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। फेवरेट नंबर क्या होते हैं, देखिए फेवरेट नंबर का मतलब अगर आपको पता होगा, इन फ्लोरी के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था कि फ्लोर जो अब जो भी चीजें होती हैं, जैसे मान लो कि सेपल हो गया, पैटल हो गया, एंडोशियम हो गया, गाइनोशियम हो गया, वो हमेशा ग्रुप में होते हैं, दो के ग्रुप में, तीन के ग्रुप में, चार के ग्रुप में, पांच के ग्रुप में, डन है, ठीक है। तो ग्रुप्स में प्रेजेंट होते हैं, जैसे दो होगा तो अगला उसका चार होगा, आठ हो सकते हैं, पांच होगा तो दस हो सकते हैं, तीन होगा तो छह और नौ हो सकते हैं, ऐसे इस तरीके से मल्टीपल्स में प्रेजेंट होते हैं उनके फ्लोरल स्ट्रक्चर। अब ब्रेसिकेसी का फेवरेट नंबर है टू, इसका फेवरेट नंबर है फाइव, इसका फेवरेट नंबर है फाइव और इसका फेवरेट नंबर है थ्री। पर इसका फाइव क्या है? फ्यूज्ड। इसका फाइव क्या है? फ्यूज्ड, ये आपको याद रखना है। और इसका थ्री फ्यूज्ड, समझ में आ गई बात? इतनी बात क्लियर हो गई आपको, इसमें कोई कहानी तो नहीं, टेंशन तो नहीं ना? How many families we have to learn in this class मेरे लाल? आपको चार फैमिली पढ़ने का है, है तो बहुत सारा फैमिली पढ़ने के लिए तो तुम हजारों फैमिलीज पढ़ सकते हो, पर तुमको कितना पढ़ने का है? तुमको सिर्फ चार पढ़ने का है। ब्रासिकेसी, फेबेसी, सोलेनेसी और लिलिएसी। डन हो गया, ठीक है। ब्रासिकेसी का डिस्क्रिप्शन एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, तो ऐसा नहीं है उसको छोड़ेगा, छोड़ेगा तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, उसको पढ़ाऊंगी मैं, पर पहले इन तीनों फैमिलीज को पढ़ लेते हैं। डन हो गया, इतनी कहानी क्लियर हो गई कि हम किस सिंबल से किसको शो करते हैं। डन, ठीक है। जैसे जैसे कि अगर मुझे इसका फ्लोरल डायग्राम ड्रॉ करना है तो मैं क्या लिखूंगी? सबसे पहले मैं ये लिखूंगी, सबसे पहले मैं लिखूंगी ये कैसा है, मान लो ये है रेडियल। जैसे इस flower का मुझे बोला, ए, मेरी परीक्षा में आया कि ये flower बना, इसका जरा फ्लोरल डायग्राम तो लिख दीजिए जरा, तो क्या लिखूंगी मैं? ये है कैसा इसका फ्लोरल एक्सिस। कभी भी फ्लोरल डायग्राम ड्रॉ करते समय उसका फ्लोरल एक्सिस बनाते हैं, मैं बताती हूँ क्या है। तो सबसे पहले मैं उसकी लिखूंगी सिमेट्री, जो कि रेडियल सिमेट्री है। सेक्सुअलिटी बताइए क्या है मैडम, इसमें मेल और फीमेल दोनों है, तो ऐसा लिखिए। अब हमको बताइए आपकी सेपल कितना है, तो मैडम इसमें कैलेक्स है चार। क्या ये जुड़े हुए दिख रहे हैं आपको? नहीं, ये फ्री दिख रहे हैं, अलग अलग दिख रहे हैं। कॉर्ला कितना है बेटा इसमें? चार। तो क्या ये फ्री दिख रहे हैं क्या बेटा? ये फ्यूज चार फ्री दिख रहे हैं मैडम। इसमें एंड्रोशियम बताओ, स्टेमन कितने दिख रहे हैं? चार। फ्री दिख रहे हैं या फ्यूज दिख रहे हैं मैडम? फ्री दिख रहे हैं। आपको पिस्टल कितना दिख रहा है? ए। तो गाइनोशियम कितना है? One. Superior ovary, inferior ovary, superior लिख रहे हो तो ऐसे, इंफीरियर लिख रहे हो तो ऐसे। डन हो गया। इंफीरियर लिखोगे तो अंडरलाइन ऊपर, सुपीरियर लिख रहे हो तो अंडरलाइन नीचे। डन हो गया, इतनी बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। फ्लोरल फॉर्मूला हो गया। अब अगर इसी फ्लोरल फॉर्मूला को मेरे बच्चों डायग्राम में ड्रॉ करना है तो मैं कैसे लिखेगी वो देखेंगे ध्यान से, ठीक है। सबसे पहले एक फ्लोरल एक्सिस बनाओ। देखो इसी फॉर्मूला को अगर मुझे फ्लोरल फॉर्मूला के रूप में लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगी वो आपको दिखाती हूँ एक बार बना के, ठीक है। पहले मैं फ्लोरल फॉर्मूला लिख लूं। ये है मेरा फ्लोरल फॉर्मूला जो मैंने पेज नंबर वन के flower में बताया आपको, ठीक है। कैलेक्स कितना? फोर। कोरोला कितना? फोर। एंडोशियम कितना? फोर। गाइनोशियम कितना? वन। Superior ovary. डन। अब इसको मुझे बनाना है, डायग्राम के रूप में बनाना है। कुछ भी देखो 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 मेरी बात ध्यान समझना। बहुत सारे लोगों को ये चैप्टर ऐसा लगता है कि रावण के दस सर हैं, पर ये रावण का दस सर नहीं है, ये राम जी है। बहुत ही आसान चैप्टर है, बहुत ही आसान टॉपिक है ये। एक बार समझ लोगे ना तो तुमको कभी जीवन में कुछ भी दिक्कत नहीं होगी। देखो कैसे बनाएंगे इसको, देखोगे। सबसे पहले बनाओ, सबसे आउटर वर्ल्ड क्या होता है? कैलेक्स। अब क्या ये जुड़े हुए हैं? तो बोलो नहीं, नहीं जुड़े हुए हैं ना, क्योंकि जुड़े हुए होते तो बेटा मैं क्या लगाती, ब्रैकेट लगाती। अगर मैं दो डिजिट में लिखती तो कुछ अंदर बाहर बनाती, पर इसमें तो सब एक ही रो में बना रही हूँ और सारे बाहर बना रही हूँ। अब कोरला बताओ कितने हैं, किसी और कलर से बनाती हूँ। कोरला भी मेरे पास कितने हो गए? चार। क्या ये फ्यूज दिख रहे हैं? नहीं। फ्री दिख रहे हैं? हाँ, तो चार बना लिए मैंने। एंड्रोशियम कितने दिख रहे हैं? चार। एंड्रोशियम कितने दिख रहे हैं? चार। तो बनाओ चार। ये एंड्रोशियम बना लिए मैंने चार, एक दो तीन चार। क्या ये फ्यूज दिख रहे हैं? नहीं। गाइनोशियम कितनी दिख रही है? एक, तो बना लो एक। अब यहां पर हमेशा एक डॉट आपने लगाना पड़ेगा।
इसको कहते हैं हम फ्लोरल एक्सिस, समझे? फ्लोरल एक्सिस कहते हैं, बिना डॉट लगाए नहीं जो है तो आप काम कर पाओगे। फ्लोरल एक्सिस हमें ये बताता है कि जिस डंडी से flower जुड़ा हुआ है स्टेम से, उस डंडी कौन से एक्सिस पे, this is called as floral axis. Done हो गया, डन हो गया, इतनी बात क्लियर हो गई। चलो फेवरेट नंबर भूलेंगे नहीं, ठीक है। चलो बेटा ब्रासिकेसी को थोड़ी देर अभी लेफ्ट करते हैं, let's start with the Fabaceae. Fabaceae, Fabaceae, देखो हर चीज को याद करने का ना एक तरीका है, हर चीज को, बिल्कुल सब चीज को याद करने का तरीका है। मैं आपको सुनाऊंगी एक स्टोरी, ठीक है, एक स्टोरी मैं आपको सुनाऊंगी जिससे आपको सारी कहानी क्लियर हो जाएगी। फ्लोरल फार्मूला में कुछ कॉमन चीजें तो यहाँ पे लिख के रखो कि भैया ये एक्टिनोमॉर्फिक flower है, बाइसेक्सुअल flower है, इतना तो आप लिख के रखो। अब इसको याद करेंगे हम स्टोरी से, डन। आओ भैया अब आपको थोड़ी सी कहानी यहाँ पे समझनी है। फेबेसी में, अ, आई, फेबेसी में मैंने आपको पी का एग्जांपल बताया था ना, और पी में मैंने आपको जाइगोमॉर्फिक बताया था, यहीं पे तो गड़बड़ जाता है काम, बताया था मैंने आपको। अब अगर मेरे बच्चों को याद होगा, ठीक है, याद करो कौन से प्रकार का एस्टिवेशन पाया जाता है पी और बी में। Aestivation is nothing, it is the arrangement of, uh, petals and sepals. But if we are talk about the bean and pea, the wax aestivation is nothing, it is the arrangement of petals. कौन सा अरेंजमेंट पाया जाता है मेरे लल्ला? वैक्सिलरी, वैक्सिलरी अरेंजमेंट पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? बीन और पी में, ठीक है, बीन और पी में मैंने आपको पढ़ाया वैक्सिलरी अरेंजमेंट पाया जाता है पेटल्स का। अब कैसे बनाएगा वो मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। ये किसका मल्टीपल बताया है मैंने आपको? पांच का मल्टीपल बताया है ना मैंने आपको, बोलिए पांच का मल्टीपल, ठीक है। तो ये याद रखेंगे सारे बच्चों मेरे, ठीक है। ये याद रखिए कि सबकी ओवरी कैसी है बच्चों? सुपीरियर है। ओवरी कैसी है? सुपीरियर है, ठीक। शुरू करते हैं। तो ये कैसा है flower बच्चों? ये है, है, ये है हमारा कैसा flower? रेडियली सिमेट्रिकल या एक्टिनोमॉर्फिक flower. ये होता है जाइगोमॉर्फिक। पी का डायग्राम बना रहे हैं हम फेबेसी में। फेबेसी के अंदर बहुत सारे एग्जाम्पल लर्न कराऊंगी मैं आपको, ठीक है। ये जाइगोमॉर्फिक होता है, इसमें कैलिक्स होते हैं पांच। कोरोला का अरेंजमेंट थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा अलग है, होते तो पांच हैं पर उनका अरेंजमेंट ऐसा है। एंड्रोशियम का अरेंजमेंट भी ऐसा ही है, नाइन प्लस वन, ठीक है, जिसमें नाइन फ्यूज है, और गाइनोशियम है एक। हाय हाय मैडम, ये क्या बना दिया आपने, बिल्कुल आसान है यार, बिल्कुल पांच है इसका बहुत ही प्यारा सा नंबर। आइए सबसे पहले पांच देखते हैं, ये पांच बना लो बेटा, ठीक है, एक दो तीन चार, ये थोड़ा सा ऊपर वाला पैट जो है सैपल मैंने थोड़ा बड़ा बना दिया है, पर अपने को घबराना नहीं है। देखो यहाँ पे बनाती हूँ फ्लोरल डायग्राम। पांच पहले सेपल बनाओगे, बोलो बनाओगे? बिल्कुल बनाएंगे। तीन बन गए, चार बन गए और ये पांच बन गया। बना पांच सेपल, बोलो। इसके चोंच मैंने बहुत बड़े बना दिए, पर लेटेड भी। अब अगर आपको वेक्सिलरी, अ, अरेंजमेंट याद हो, वेक्सिलरी एस्टिवेशन याद हो, तो उसमें क्या होता था बच्चों कि हमारे पास एक बड़ा, उसमें क्या होता था कि हमारे पास एक बड़ा पेटल होता था ऐसे, ठीक है, एक बड़ा पेटल होता था, दो छोटे छोटे पेटल्स होते थे उसके अंदर, और दो उससे भी छोटे पेटल्स होते थे जो आपस में जुड़े हुए रहते थे। This is the vexillary aestivation of petals, ठीक है। ये बताओ, अगर आप अपनी एनसीईआरटी देखो, मैं तो तुम्हें अपनी एनसीईआरटी दिखा देती हूँ। हाँ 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 हाँ, ओके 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 ओके, चलो फेबिसी, ठीक है, ये देखो ध्यान से, ध्यान से देखना है ना, ओके। तो अच्छा फाइव फ्यूज्ड है इसमें, फाइव फ्यूज्ड है इसमें, five fused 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 fused, हाँ तो फेवरेट नंबर है पांच, ठीक है। आइए अब इसमें पांच जो है वो फ्यूज्ड है, ठीक है, ओके। फेबेसी का ही देख रहे हैं ना अपन, एक बार ध्यान से देख लेते हैं अच्छे से, आ जाओ। फेबेसी एंड्रोशियम डाइडेल्फस है, ठीक है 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 ठीक है। चलो इसमें भी फ्यूज्ड कंडीशन ही लिखो, ठीक है, इसमें भी फाइव फ्यूज्ड ही लिखो, इसमें भी फेबेसी में भी फाइव फ्यूज्ड ही लिखो। कैसे फाइव फ्यूज्ड वो दिखाती हूँ आपको मैं, देखोगे ना ध्यान से देखना। फाइव फ्यूज्ड है, ठीक है, फाइव फ्यूज्ड कर दो, फ्यूज कर दिया, फ्यूज कर दिया, फ्यूज कर दिया, ठीक है। इसका भी फेवरेट नंबर फाइव फ्यूज्ड ही लिखो, या तो चीजें पांच होंगी या तो दस होंगी, मल्टीपल पांच का ही होगा, ठीक है। अब इसमें ये तो याद पता चल गया आपको कि ये कैसा एक्टिनोमॉर्फिक flower है, जाइगोमॉर्फिक है, क्योंकि पी का अगर स्ट्रक्चर देखें तो उसे हम देखेंगे कि बीस से ही दो इक्वल भागों में काट सकते हैं। उसके बाद कैलेक्स कितने हैं, पांच, जो कि आपस में फ्यूज है। इसमें अगर आप कोरोला मतलब पेटल्स का अरेंजमेंट देखें, ठीक है, इसमें आप क्या देखें बच्चों, पेटल्स का अरेंजमेंट देखें तो इसमें आपको एक बड़ा पेटल दिखाई देगा, दो छोटे ऐसे पेटल दिखाई देंगे और दो सबसे छोटे पेटल दिखाई देंगे जो कि ऐसे होंगे। इस बड़े पेटल का नाम क्या होता है बच्चों, स्टैंडर्ड। ये पढ़ाया है मैंने आपको। इस बड़े पेटल का नाम है स्टैंडर्ड। दो छोटे वाले पेटल का नाम क्या बताया था मैंने आपको, बताइए, विंग। और दो सबसे छोटे वाले पेटल का नाम बताया था मैंने आपको, कील। और कील जो होते हैं वो आपस में जुड़े होते हैं। ऐसे ही बनाया हमने, एक बड़ा वाला पेटल स्टैंडर्ड, दो छोटे पेटल उसे विंग, और दो सबसे छोटे जिन्हें आप कहते हैं कील, जो कि जुड़े हुए होते हैं। कितने हो गए, दो, दो, चार और एक पांच, पांच हुए, ठीक है।
उसके बाद एंड्रोशियम देखो, ध्यान से देखना, एंड्रोशियम क्या बोल रहा है, नाइन प्लस वन, ठीक है, नाइन प्लस वन में नाइन जुड़े हुए हैं और एक सेपरेट है, तो उसको कैसे बनाओगे बच्चों वो देख लो थोड़ा सा। इसको कैसे बनाएंगे हम लोग, एक फ्री बना लो, एक फ्री बना लो और नाइन बना लो रो में, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, जोड़ लो इसको, जोड़ लो इस तरीके से, ऐसे जोड़ लिया तो ये कौन सा अरेंजमेंट हो गया, ये एक ये हो गया और नाइन रोज में हो गए, डन। और नाइन क्या है, जुड़े हुए। गाइनोशियम, आप एक ओवरी बनाओ जो सेंटर पर होगी और सिंगल होगी और सुपीरियर होगी, डन हो गया। और ये क्या हो गया, इसका फ्लोरल एक्सिस बन गया, बन गया डायग्राम आपका। बोलो बोलो क्या दिक्कत हुई इसमें, कोई दिक्कत हुई क्या? फेबिसी का फेवरेट नंबर है पांच, और वो पांचों चीज जो होंगी वो कहीं ना कहीं से फ्यूज होंगी। गाइनोशियम को छोड़ दो अभी आप, ठीक है। देखो ये भी फ्यूज है, कैलेक्स फ्यूज, कोरोला भी नीचे से तो फ्यूज ही है, एंडोशियम कहीं ना कहीं से तो फ्यूज ही है, ठीक है। और एक हो गया गाइनोशियम जिसमें सुपीरियर ओवरी, सुपीरियर ओवरी सब में है, जो, जो चारों फैमिलीज आपको पढ़नी है। अब देखो ये पढ़ लिया, अब आपको मैं सिखाती हूँ इनके एग्जाम्पल, ध्यान से समझेंगे नहीं तो फिर हो जाएगा गड़बड़। एग्जाम्पल देखो, बहुत अच्छा आपको एक स्टोरी सिखाती हूँ कैसे। देखो तीन फार्मर्स थे, ठीक है, फिबेसी से याद रखोगे फार्मर, फिबेसी से याद रखो मेरे बच्चों फार्मर, फिबेसी से मेरे लाल लोग क्या याद रखेंगे, फार्मर, डन। फार्मर थे हमारे पास कितने, तीन। ये था फार्मर वन, ये था फार्मर टू और ये थे फार्मर थ्री। ध्यान से देखना क्योंकि यहीं पर आपके पूरे एग्जाम्पल रटे जाएंगे अभी, ठीक है। फार्मर वन, फार्मर वन ने बहुत अपने आप को स्मार्ट समझा और इसने उगाई, फार्मर वन ने क्या उगाई बेटा, फार्मर वन ने उगाई दाल, ठीक है, इंग्लिश में लिखती हूँ। फार्मर वन ने, में ने उगाई क्या बेटा, लेग्यूम्स, दाल को हम क्या कहते हैं, लेग्यूम्स। और क्या होता है उगाया बच्चों बताओ, इसने उगाया पी, इसने उगाया ग्राउंडनट, ठीक है, ग्राउंडनट दिया हुआ तो ग्राउंडनट ही लिखते हैं, ठीक है, ग्राउंडनट, ये सारी चीजें उगाई। अब भैया हुआ ऐसा, फार्मर वन ने ये सारी चीजें उगाई तो भैया फार्मर टू को फार्मर वन से हुई, अब देखो ऐसे बनाते हैं इसको अपन, फार्मर टू को फार्मर वन से हुई बहुत ज्यादा गुस्सा, ठीक है, ये बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है, ठीक है, फार्मर टू फार्मर वन से गुस्सा आ रहा है, बताता हूं तेरे को साले में, ठीक है, तो ये बहुत ज्यादा गुस्सा आया, डन, समझते जाना मेरी बात को, ठीक है। तो इसने उगाई एक बहुत ही एग्जॉटिक चीज, ठीक है, इसने उगाई बहुत ही एग्जॉटिक चीज, ठीक है, जैसे कि इंडिगो, ठीक है, इंडिगो मतलब नील, नील, नील। इसने सोचा कि बहुत ही एग्जॉटिक चीज, इसने इस, इस, इसको इससे बहुत ही जलन हुई और जलन के मारे सोचा कि इसका जो है, इसने तो बहुत अच्छी चीज उगा ली, तो हम बहुत ही एग्जॉटिक चीज उगाएँगे जिसका नाम है नील। नील बहुत सब लोग थोड़ी उगाते हैं। ये है बेचारा फार्मर थ्री, किस्मत का मारा, किस्मत का मारा, ठीक है, ध्यान समझना, बेचारा किस्मत का मारा फार्मर थ्री, ठीक है। अब ये इनकी बराबरी नहीं कर पा रहा है, ठीक है, बहुत ही गरीब है बेचारा। तो इसने क्या किया, इसने, ठीक है, ध्यान समझना है ना, इसने सोचा कि ये कुछ भी उगा लें, ये कुछ भी उगा लें, जब ये बोरी में भरेंगे तो रस्सी तो बांधने के लिए चाहिए ही, तो आओगे तो तुम अल्टीमेटली मेरे ही पास। तो इसने इनसे, इन सबसे कंपीट करने के लिए, ध्यान समझना, इन सबसे कंपीट करने के लिए पता है क्या उगाया इसने, उगाया, इसने पता है क्या उगाया, फाइबर में। पर क्योंकि ये बहुत ही गरीब था, लाचार था, बेचार, बेचारा था, तो उसके पास कुछ ट्रैक्टर वैक्टर नहीं था, तो इसने भरी दोपहरी में सनलाइट में, ठीक है, सूर्य के प्रकाश में सनलाइट में फाइबर उगाया, ठीक है। क्योंकि इस व्यक्ति को देखो, या तो आपके पास रोकड़ा हो, ठीक है, या तो आपके पास अकल हो। अब इन दोनों के पास रोकड़ा था, तो पहले वाले ने तो दाल वाल उगा ली, दूसरे वाले ने जलन के मारे बहुत ही एक्सोटिक चीज उगा ली, नील उगा लिया। तीसरे वाले ने सोचा बहुत ही मेरे पास पैसा वैसा तो है नहीं, तो मैं क्या करेगा, तो उसने बोला कि जब ये सब उगा लेंगे तो बाजार तो जाएँगे ही, तो इनको रस्सी तो बांधने के लिए चाहिए। तो इसने क्या चाहिए, क्या किया, फाइबर उगाना शुरू किया, फाइबर वाले प्लांट उगाना शुरू किया। पर बेचारा गरीब था, ट्रैक्टर वैक्टर था नहीं, तो भरी सनलाइट में, ठीक है। बोलो मैडम तुम लोग को अभी मुझे समझ में आ रहा है कि तुम लोग जो है तो अभी ये कहानी नहीं कोरिलेट कर पा रहे हो, ठीक है। और इसने जो है, अब इसके पास बहुत सारे मवेशी थे जिसने भरी सनलाइट में काम करवाता था, तो यही प्लांट इसने एज अ फॉडर भी इस्तेमाल किया। समझ में आई बात है, ठीक है, क्या बोला मैंने, यही चीज उसने क्या की, एज अ फॉडर भी इस्तेमाल की, ठीक है, ये चीज उसने रस्सी बांधने के लिए भी इस्तेमाल की। अब बेचारे के पास ऑल्टरनेटिव जमीन तो उतनी ही है, ठीक है, तो यही चीज उसने क्या किया, यही चीज उसने क्या किया बच्चों बताओ, यही चीज उसने फाइबर में भी इस्तेमाल की और यही चीज उसने फॉडर में भी इस्तेमाल की। डन। अब देखो, अब भैया ये क्या है, यही चीज, यही चीज उनने फॉडर में भी इस्तेमाल की। डन है। अब भैया तुम जो है कोई भी फाइबर और फॉडर वाली, फॉडर वाली कोई भी चीज जब बाजार में बेचने जाओगे तो वो कैसे बिकेगी बताओ। अब ये तीनों लोगों का मन है कि अब हम लोग बेचते हैं अपनी अपनी क्रॉप, ठीक है। अब फॉडर वाली, ठीक है, ध्यान समझते जाना, अब फॉडर वाली अगर वो कोई क्रॉप बहुत बाजार में बेचने जाएगा तो बेचारे को क्या मिलेगी बेटा, सस्ती, सस्ती बिकेगी कि नहीं बिकेगी बोलो? सस्ती बिकेगी, ठीक है। ये मार्केट गए और मार्केट में इनका जो क्रॉप था वो बहुत ही सस्ता बिका, डन है। और भैया ये गए, अब इनने कोई बहुत ही ज्यादा एग्जॉटिक चीज उगाई थी तो इनकी बहुत ही एक्सपेंसिव गई, ठीक है, बहुत ही एक्सपेंसिव महँगी बिकी। जब इनकी महँगी, जब इनकी बाजार गए सारे लोग तो इसकी बहुत ही सस्ती बिकी। अब फॉडर वाली जो क्रॉप होगी वो तो सस्ती ही बिकेगी। अब ये जो एक्सपेंसिव जो है भाई इनकी जो है बड़ी ही एक्सपेंसिव बिकी। जब इनकी एक्सपेंसिव बिकी तो भैया इनने क्या खरीदे? इनने खरीदे ऑर्नामेंट, ठीक है, इनने क्या खरीदे? ऑर्नामेंट, ठीक है, क्या खरीदे? ऑर्नामेंट। और ऑर्नामेंट में, ऑर्नामेंट के साथ, ठीक है, ऑर्नामेंट के साथ इनने खरीदी लिपस्टिक, ठीक है, क्या खरीदी? लिपस्टिक, या ऐसा याद रखते हैं इसको, इनने खरीदे ऑर्नामेंट के साथ लिप बाम, लिप बाम, ठीक। और कुछ उनने क्या खरीद लिए? कुछ और टमाटर और फली, कुछ उनने टीएफ खरीद लिए, टमाटर और फली, समझे क्या बोला मैंने? बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। कुछ लिप बाम खरीद लिए, कुछ टमाटर और फली। अब इसकी जो जब इन ये मार्केट गए तो ना तो इनकी बहुत सस्ती बिकी ना तो बहुत महँगी बिकी। सबसे महँगी तो इसी की बिकनी थी क्योंकि ये तो एग्जॉटिक चीजें उगा रहा है। जब ये बाजार गए तो ना तो इनकी बहुत सस्ती बिकी ना तो महँगी। तो अब ये ऑर्नामेंट तो खरीद नहीं सकते थे, तो इनने क्या खरीदा भैया? मेडिसिन। क्या खरीदी? मेडिसिन। देखो अब यहां से मेरे लालों को सारी बात क्लियर हो जाएगी। देखो यहां समझना, फेबेसी में फार्मर था, ठीक है, तीन फार्मर हमने लिए। तीन फार्मर ने में पहले फार्मर ने उगाई लेग्यूम्स। लेग्यूम के अंदर क्या आता है? दाल। जितने भी प्रकार की दालें होती हैं, उड़द की दाल, चने की दाल, मटर की दाल, जितनी भी दालें होती हैं वो सब इसके अंदर आती हैं, ठीक है, ये समझ में आई बात। उसके बाद ग्राउंडनट उगाया, ठीक है, जब ये बाजार में बेचने गया तो ना बहुत सस्ती ना तो महँगी बिकी, ठीक है, ना सस्ती ना महँगी। तो उसने क्या परचेज किया? उसने परचेज किया मेडिसिन। मेडिसिन, मेडिसिनल यूज भी होता है। एक तो एग्जाम्पल लेग्यूम ग्राउंडनट ये हो गया। दूसरा एग्जाम्पल है कि ये इस फैमिली के कुछ एग्जाम्पल मेडिसिनल भी हैं। एग्जाम्पल लिखूँगी मैं यहाँ पे, ध्यान से देखें, मुलैठी, मुलैठी, मुलैठी याद रखिएगा। फार्मर वन की कहानी क्लियर हुई। फार्मर टू ने बहुत ही एग्जॉटिक चीज हुई तो उसने क्या उगाया? इंडिगो। दूसरा एग्जाम्पल तो इंडिगो ही है, इंडिगो फेरा लिखा हुआ है, नील होता है। जब ये एक्सपेंसिव बिकी तो उसने क्या उगाया बच्चों, ध्यान से देखना, क्या बोला यार, रुक जाओ रुक जाओ, ठीक है। यहाँ पे लिप बाम ऐसे ऑर्नामेंट को पूरा ही मिटा दो यार, नहीं तो फिर क्या गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। चलो, तो जब इंडिगोफेरा ये एक्सपेंसिव बिकी तो ये गए बाजार, तो अब ये अपने बीवी के लिए थोड़े से गहने खरीद लिए। गहने खरीद लिए मतलब सुंदर दिखे उसकी बीवी। तो ऑर्नामेंटल प्लांट भी हो सकते हैं इस फैमिली के। एग्जाम्पल में हम क्या लिखेंगे, स्वीट पी, स्वीट पी, अरे यार स्वीट पी, ठीक है। और एक है ल्यूपिन, ल्यूपिन, ठीक है। और बेचारा मरता रहा फार्मर, तो उसने रस्सी बनाई भरी सनलाइट में। तो रस्सी के रूप में भी हम इसका एग्जाम्पल का, इसके एग्जाम्पल होते हैं जो फाइबर के रूप में इस्तेमाल होते हैं, जिसे आप कहते हैं सन हेम्प, ठीक है, जिसे आप क्या कहते हैं सन हेम्प, ठीक है। और इसी का, इस सन हेम्प को भी एज अ फॉडर यूज करते हैं हम, ठीक है। और फॉडर के रूप में भी इसकी फसल का हमने इस्तेमाल किया जो कि बहुत ही सस्ती थी। सस्ते से याद रखिएगा ससबेनिया, ससबेनिया, ठीक है। और टीआई से याद रखिएगा ट्राइफोलियम। वाह, ये मैंने आपको सारे एग्जाम्पल एग्जाम्पल लर्न करा दिए। देखो फिर से सुनोगे, देखो ऐसे ही याद कर सकते हैं। तुम तो चाहो, तुम चाहो तो पूरा अपने मन से याद कर लो, मैंने तुम्हें नहीं रोका है, ठीक है। या तो तुम चाहो मेरे तरीके से याद रखो। देखो फिबिसी से याद रखो फार्मर, कितने फार्मर, तीन फार्मर। एक फार्मर ने एक अच्छी चीज उगाई, जैसे क्या उगाया उसने, लेग्यूम उगाए, ग्राउंडनट उगाया। दूसरा फार्मर जल जल गया और सोचा कि उसने मैं एक बहुत ही एग्जॉटिक चीज उगाऊंगा, तो उसने इंडिगो उगाना शुरू कर दिया, ठीक है, इंडिगो, इंडिगोफेरा, नील। तो पहला एग्जाम्पल क्या हो गया, लेग्यूम्स हो गया, ग्राउंडनट हो गया। दूसरा एग्जाम्पल हो गया इंडिगोफेरा। तीसरा एग्जाम्पल, तीसरा फार्मर किस्मत ना उसके पास पैसा था बहुत ज्यादा, तो क्या करे, वो सोचा कि कुछ भी बेचने जाएंगे तो उनको फाइबर का इस्तेमाल तो करना ही पड़ेगा, तो आओगे तो मेरे पास। तो उसने भरी दोपहरिया में, ठीक है, सन के प्रेजेंस में उसने एक फाइबर वाला प्लांट उगाया। तो सन से याद रखो सन हेम्प, और सन हेम्प को एज अ क्या यूज करते हैं हम, फाइबर, ठीक है। पर जब ये बेचारा बाजार में लेके गया तो सबके कैसे कैसे बिके। अब ये, अब यही सन हेम्प को हम एज अ फॉडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कोई फॉडर वाली प्लांट को तुम लेके जाओगे, यही जो फाइबर है इसको हम, या जो भी ये प्लांट उगा रहा था उसको हम एज अ फॉडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फॉडर वाले प्लांट को लेके जाओगे बाजार में तो, तो, तो सस्ती बिकेगी। सस्ती से याद रखना सिस्बेनिया और ट्राइफोलियम, जिसको हम कैसा यूज करते हैं, एज अ फॉडर। डन हो गया। उसके बाद जब ये लोग बाजार गए तो अब इसकी एक्सपेंसिव थी ना, महंगी थी, तो इसने अपने बीवी के लिए क्या खरीदे, गहने। तो गहने कौन से हो गए भैया, ल्यूपिन और स्वीट पी, ठीक है। उसके बाद ये जब गया तो ना तो इसकी बहुत महंगी बिकी ना तो सस्ती बिकी, तो इसने खरीदी मेडिसिन। मेडिसिन से याद रखना मुलेठी। डन। तो इस फैमिली के जितने भी एग्जाम्पल हैं उन्हें हम एज अ फॉडर, उन्हें हम एज अ फाइबर, उन्हें हम एज अ ऑर्नामेंट, उन्हें हम एज अ मेडिसिन और उन्हें हम एज अ लेग्यूमिनस प्लांट कंसिडर कर सकते हैं या इस फैमिली के अंदर ये सारे लोग आते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो इसको। ये कहानी आपको क्लियर हो गई कि ये कैसे बनाएँगे हम लोग, ठीक है। ये कहानी आपको क्लियर हो गई है, ठीक है, कैसे इसको हम 5 भी लिखेंगे, फ्यूज नहीं भी लिखेंगे तो 5 से याद रखना, क्योंकि 5 fused is basically meant for the Solanaceae, ठीक है। तो मैंने इसके लिए 5 बनाया है, बस ये याद रखना कि कैलेक्स पूरी तरीके से फ्यूज होता है, बाकी कहीं ना कहीं से कोई ना कोई फ्यूज है, ठीक है। Fabaceae is done, Fabaceae is done. Now let's move to the Solanaceae. अब हम बात करते हैं सोलेनेसी के बारे में। चलिए सोलेनेसी देखते हैं क्या है। अच्छा, एक चीज हाँ, फेबेसी में और छूट गई है। अगर मान लीजिए androecium, suppose that androecium nine plus one है, ठीक है, तो एंड्रोशियम मतलब स्टेमन कितने ग्रुप में दिखाई दे रहे हैं बच्चों? दो ग्रुप में दिखाई दे रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं ना। और जब स्टेमन दो ग्रुप में दिखाई देते हैं तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं? डाइडेल्फस कंडीशन। याद होगा, आप देख लेना, इसे आप कौन सी कंडीशन कहते हो? Diadelphous condition. तो स्टेमन यहाँ पर हमें ग्रुप में दिखाई दे रहा है, which is called as diadelphous condition. Done. Now let's start with the Solanaceae, ठीक है। सोलेनेसी का फेवरेट नंबर है 5 फ्यूज्ड, ठीक है। इसको हम कैसे शो करेंगे वो ध्यान से देखो। सबसे पहले flower का फ्लोरल डायग्राम ड्रॉ करते हैं। फ्लोरल फॉर्मूला एक्टिनोमॉर्फिक है, बाइसेक्सुअल flower है, ठीक है। उसमें कैलेक्स होते हैं 5 जो कि फ्यूज हैं, ठीक है। कॉर्ला भी हैं 5, ठीक है। कॉर्ला भी कैसे हैं? 5। डन। अब यहाँ पर आपको एक कहानी जो मुझे समझानी वो ध्यान से देखना, ठीक है। कॉर्ला भी कैसे होते हैं? फ्यूज्ड। कॉर्ला भी कैसे होते हैं? फ्यूज्ड। अब आप ध्यान समझना, यहाँ पर एंड्रोशियम भी है 5, एंड्रोशियम भी ये कितने हैं? 5, और ओवरी जो होती है वो बेसिकली कितनी होंगी? 1, ठीक है। ओवरी कितनी होगी? 1। अब आप लोग मेरा बात ध्यान समझना, यहाँ पर अगर आप, मैंने शायद यहाँ पर लिखा होगा, I don't know, मतलब सोलेनेसी तो लिखा ही होगा। अभी मैं आपको एनसीईआरटी भी रीड कराऊँगी तो, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है अपने को, ठीक है। ओवर, यहाँ पर ओवरी 2, ठीक है, ये सुपीरियर ओवरी, ठीक। अब इसको कैसे ड्रॉ करेंगे? यहाँ पर सोलेनेसी में मैंने आपको एक कंडीशन पढ़ाई थी जिसे हम कहते हैं एपीपेटलस कंडीशन। क्या कहते हैं बच्चों हम लोग इसके? Epipetalous condition. Epipetalous condition क्या होती है? कभी-कभी ऐसा होता है कि जो स्टेमन होता है वो किससे जुड़ा हुआ होता है? आपके पेटल से जुड़ा होता है, ठीक है। इसे कौन सी कंडीशन कहते हैं? Epipetalous condition. अब इसको ड्रॉ करते हैं, चलिए आ जाइए। देखिए कैलिक्स कितना है? 5, तो ड्रॉ करेंगे एपीपेटलस कंडीशन। इसको कैसे ड्रॉ करेंगे वो देखिए। कैलिक्स कितना है? 5, 1 2 3, three, four and last one is the five. अभी क्या बोल रहा है, फाइव फ्यूज है, favourite number is five which is generally fused. ठीक है मैडम, यहाँ फ्यूज नहीं दिख रहा है, बताती हूँ किससे फ्यूज होगा। फ्यूज है तो आप फ्यूज करो, कर दिया फ्यूज आपने, डन। ठीक है, उसके बाद कोरला कितना है, पांच। कोरला भी कितना है, पांच, मतलब पेटल्स भी कितने हैं, पांच। दो, तीन, चार और ये पांच। ठीक है, अब ये पांचों भी क्या है बच्चों, फ्यूज। पांचों भी क्या है, फ्यूज। अब आप लोग मेरी बात ध्यान से समझना क्या बोल रही हूँ। सोलेनेसी में एपीपेटलस कंडीशन होती है, it means to say that stamen attached with, with petal. कितने स्टेमन है, पांच। किससे अटैच है, पेटल से। वो आपस में अटैच नहीं है, वो किससे अटैच है, पेटल से। तो आपको ऐसा साइन बनाना पड़ेगा कि स्टेमन वी हैव फाइव। अब देखो ये सारे फ्यूज है ना, इसलिए इसका फेवरेट नंबर फाइव फ्यूज लिखा। फेबेसी में भी लिख सकते हैं फाइव फ्यूज, पर वो फाइव फ्यूज नहीं मानेगा क्योंकि डायरेक्टली फाइव थोड़ी फ्यूज है, कोई वन है, टू है, फिर टू फ्यूज है, ऐसा है, इनडायरेक्टली है। नाइन फ्यूज है, एक फ्यूज नहीं है, तो ये थोड़ा गड़बड़ काम है। ठीक है, फाइव फ्यूज हम इसको मानते हैं। तो कैलेक्स भी पांचों फ्यूज है डायरेक्टली, कोरोला भी पांचों फ्यूज है डायरेक्टली, ए फाइव है पर वो भी तो किसी ना किसी से फ्यूज होगा। एपिपेटलस कंडीशन है वो, इसलिए वो किससे फ्यूज होता है, पेटल से। जोड़ो पेटल से, एक, दो, तीन, चार, पांच। ओवरी, ओवरी कैसे दिख रही है, पिस्टल कितने हैं, दो। पिस्टल कितने हैं, दो, तो बनाओ पिस्टल दो। और कैसी है ओवरी, पिस्टल है दो, अरे यार पिस्टल है दो, तो बना लिया दो। ठीक है, बन गया फ्लोरल फॉर्मूला, डन। फेबेसी में हमने देखा, फेबेसी में हमने देखा, फेबेसी में हमने देखा कि जाइगोमॉर्फिक flower है वो। ठीक है, पी का हम एग्जाम्पल लेते हैं। वेक्सिलरी उसमें अरेंजमेंट था, एस्टिवेशन था, तो उसमें एक बड़ा पेटल था और चार छोटे थे। बड़े सबसे वाले को कहते हैं स्टैंडर्ड, दो छोटे वाले को कहते हैं विंग्स और सबसे छोटे वाले को कहते हैं कील। ठीक है, उसमें क्या देखा हम लोगों ने, उसमें हमने देखा कि जो कैलेक्स था, जो कैलेक्स था वो फ्यूज था। ठीक है, कोरोला सारे फ्यूज नहीं थे, उसमें लास्ट वाले जो दो पेटल थे वही से फ्यूज थे, और स्टेमन दस थे, या तो पांच है तो पांच ही होगा, या तो पांच का मल्टीपल होगा दस। ठीक है, दस स्टेमन थे पर नौ अटैच थे, एक अटैच नहीं था, तो उसको फ्यूज कंडीशन थोड़ी डायरेक्टली मान सकते हैं। और एक ओवरी थी जो सुपीरियर थी। यहाँ पर दो पिस्टल हैं, ठीक है, दो पिस्टल है जो कि फ्यूज्ड है। डन हो गया, इतनी बात क्लियर हो गई। अब हम लोग बात करते हैं इसके एग्जाम्पल की। चलो भैया आ जाओ, एग्जाम्पल देखते हैं क्या है। देखो, एक आ, आदमी था, ठीक है, एक आदमी था जो कि बहुत ही ज्यादा सोलन था। सोलन से याद रखिए, अब मैं ऐसा तो नहीं लिख सकती, मोटा, ठीक है, मोटा एक आदमी था जिसका नाम था आ, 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 एक मोटा आदमी था, ठीक है, जिसका नाम क्या था यार, ठीक है, एक मोटा आदमी था, रुक जाओ सोचने दो, एक मोटा आदमी था, उस मोटे आदमी आदमी का नाम था मेरे बच्चों अश्विन, ठीक है, बहुत ही मोटा था, जीवन से बहुत परेशान था, इस आदमी का नाम था अश्विन, ठीक है, बहुत मोटा था, ठीक। लोगों ने बोला, लोगों ने बोला कि तुम बजाओ बेल, ठीक है, तुम बजाओ बेल, ठीक है, तुम बजाओ बेल, ठीक है, और यही बेल बजाना तुम्हारे लिए क्या हो जाएगा, मेडिसिन, यही बेल बजाना तुम्हारे लिए हो जाएगा मेडिसिन, ठीक है। और इस आदमी, ये जो आदमी था, ये अश्विन जो था, ये बड़ा ही बेल से क्या रहता था, यूनाइटेड। बेल इसको पसंद भी थी इसलिए बेल से रहता था यूनाइटेड। और लोगों ने बल बोला, लोगों ने बोला, यहाँ पे कुछ लोग खड़े कर दो, और लोगों ने बोला कि तुम बजाओ बेल, ठीक है, यही तुम्हारे लिए मेडिसिन की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। एक दिन अश्विन ने बनाई सब्जी, ठीक है, एक दिन अश्विन ने बनाई सब्जी, ठीक है, किसकी सब्जी बनाई बच्चों, अश्विन ने बनाई आलू की सब्जी, ठीक है, अश्विन ने बनाई बैंगन की सब्जी, ठीक है, और अश्विन ने उसे खाया, अश्विन ने उसे क्या खाया बच्चों, उसे खाया किसके साथ, मिर्ची के साथ, ठीक है, डन। अब इतने में आई अश्विन की मम्मी, ठीक है, मम्मी, मम्मी ने बोला साले तू इतना मोटा ऑलरेडी है और तू मिर्ची का अचार खा रहा है, ठीक है। मम्मी ने लगाई बहुत डांट, ठीक है, मिर्ची का अचार खाने के लिए। अश्विन हो गया नाराज और वो गया, वो गया कहाँ, बाहर, और उसने बहुत सारा स्मोक किया। अब क्या ही स्मोक करते हो ये तो बताने की जरूरत है नहीं मुझे, तो उसने बहुत सारा टोबैको स्मोक किया, डन। और उससे क्या निकाली, बहुत सारी फ्यूम्स। कितना आसान है सोचो, कितना आसान है यार, कितना आसान है, ठीक। सोलन से याद रखो बच्चों, अब मैं यहाँ पे ब्लैक कलर के पेन से लिख रही हूँ किसका क्या मतलब है। सोलन से याद रखो सोलेनेसी फैमिली, ठीक ठीक। यूनाइटेड से याद रखो कि इसमें ज्यादातर चीजें क्या हैं, जुड़ी हुई हैं, जुड़ी हुई है ना, सब कुछ ऑलमोस्ट तो जुड़ा हुआ है, ठीक है। अश्विन से पहला एग्जाम्पल याद रखेंगे आप, अश्वगंधा।
अश्वगंधा, ठीक है। और अश्वगंधा क्या होता है भैया? मेडिसिन। समझ में आई बात? तो घंटी जो अश्व, अश्विन जो अश्वगंधा था वो क्या है बच्चों? एज अ मेडिसिन यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद बोले बेल बजाओ, ठीक है, बेल बजाओ, ठीक है, ओके। तो बेल जो है, अच्छा यहाँ से आप अश्वगंधा को अभी मेडिसिन मत मानो, इसको बेलेडोना को मान लो, पर दोनों ही एग्जाम्पल है उसके, ठीक है। तुम बजाओ बेल, तो बेल से एग्जाम्पल याद रखोगे बच्चों बेलेडोना। बेलेडोना का इस्तेमाल हम एस्थमा, सर्दी जुकाम, कफ वगैरह में करते हैं। तो बेल क्या हो गई उसके लिए? मेडिसिन। तो बेलेडोना एक मेडिसिनल यूज है, ठीक है। उसने बनाई सब्जी किसकी? आलू बैंगन की। तो आलू और बैंगन ये दोनों, सोलेनम मेलोंजेना और सोलेनम ट्यूबरोसम, ये दोनों किस फैमिली के हैं? सोलेनेसी फैमिली के। इतने में आ गई उसकी मम्मी। मम्मी से याद रखो एग्जाम्पल मकोई, ये भी एक एग्जाम्पल है, ये भी एक एग्जाम्पल है मकोई। मकोई आपके एनसीईआरटी में दिया नहीं हुआ है, मकोई का डायग्राम दिया है। और उसने बहुत ज्यादा, मिर्ची भी किसका एग्जाम्पल है? सोलेनम नाइग्रम, ये सब इसी के फैमिली के, काली मिर्च वगैरह। और निकाली टोबैको, तो मिर्ची भी इसका एक एग्जाम्पल है और टोबैको भी इसका एक एग्जाम्पल है। तो कितने एग्जाम्पल याद किए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है, और सात, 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 सात एग्जाम्पल याद कर लिया। डन हो गया, डन हो गया, इतनी बात स्क्रीनशॉट। अच्छा यहाँ पर आप लोग बच्चों एक और एग्जाम्पल जो दिया हुआ है यहाँ से मैं आपको सिखा देती हूँ। देखो मम्मी जो थी वो आई, मम्मी से याद रखोगे मकोई। मम्मी ने, मम्मी ने बहुत पहने थे ऑर्नामेंट, ठीक है, मम्मी ने पहने थे बहुत सारे ऑर्नामेंट, और डांट की जगह उसने अश्विन की क्या लगा दी? पीठ, पीट दिया अश्विन को, ठीक है। तो ऑर्नामेंटल पार्ट से याद रखना बच्चों, एक और एग्जाम्पल जो यहाँ लिख दूंगी मैं, पिटूनिया, पिटूनिया, ठीक है। मुझे अभी याद आया तो मैंने सोचा जोड़ देती हूँ मेरे बच्चों के लिए। चलो फिर से कहानी शुरू करते हैं अपन। देखो एक आदमी था सोलन, ठीक है, सोलिनेसी फैमिली, ठीक है, अश्विन, अश्वगंधा। लोगों ने बोला वो बेल से बहुत यूनाइटेड था, प्यार था उसे बेल से, ठीक है, घंटी से। तो यूनाइटेड है तो ज्यादातर कैलेक्स, कोरोला, एंड्रोशियम सब कुछ तो जुड़ा ही हुआ है इसका, ठीक है। तो बोले यूनाइटेड था तो याद रखना जुड़ी हुई चीजें ज्यादातर। उसने बोला बेल बजाओ, बेल बजाओ, बेल तुम्हारे लिए मेडिसिन की तरह यूज करेगी। तो बेल है मेडिसिन, तो बेलेडोना है मेडिसिन, अश्वगंधा भी मेडिसिन की तरह यूज होता है, ठीक है, मेडिसिन की तरह। बेलेडोना क्या है, कफ कफ वफ में यूज होती है मेडिसिन, ठीक है। फिर उसने बनाई एक दिन आलू, डाइटिंग में था तो बोला आलू गोभी, आलू बैंगन बना लेता है। तो आलू और बैंगन दोनों किस फैमिली के, इसी के। और उसने डाल दी बहुत सारी मिर्ची, तो मिर्ची भी किसका एग्जाम्पल है, सोलेनेसी का। इतने में आ गई मम्मी, मतलब मकोई, उनने क्या पहने थे, बहुत सारे ऑर्नामेंट, ठीक है। और मम्मी ने पीट दिया किसको, अश्विन को। तो पीट दिया से याद रखना पिटूनिया, क्या पहने थे, ऑर्नामेंट, तो वो एक ऑर्नामेंटल प्लांट है, ठीक है। और फिर अश्विन गुस्सा गया और उसने किया बहुत सारा टोबैको स्मोक, तो टोबैको भी इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। कॉपी में लिख लो, बहुत ही आसान ट्रिक्स हैं।
आ, या तो तुम, मैंने बोल रही हूँ बाद में या बार बार, या तो तुम सीधे सीधे ऐसे ही याद कर लो, मुझे कोई परेशानी नहीं, तुम याद कर लो तो उससे अच्छी तो कोई बात नहीं है, पर ये इससे स्टोरी बना के याद रखोगे तो it will more beneficial. Screenshot ले लो। चलो बेटा, अब बिना वेस्ट किए टाइम हम शुरू करेंगे लिलिएसी। देखो लिलिएसी से याद रखना कि इसमें बड़े ही सुंदर सुंदर से प्लांट आते हैं। लिलिएसी जितनी भी चारों आपको फैमिलीज पढ़नी है उसमें लिलिएसी ही एक ऐसी फैमिली है जो मोनोकॉट है, बाकी सारी बेटा डाइकॉट है। फेवरेट नंबर इज 3 फ्यूज, तो जो भी चीज इसकी इनफ्लोरी होगी वो 3 से के मल्टीपल में ही होगी, 3 होगा 6 होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका ज्योमेट्री, सिमेट्री कैसा है। वो है रेडियल सिमेट्री, एक्टिनोमॉर्फिक, ठीक है। बाइसेक्सुअल flower है, मेल और फीमेल दोनों होंगे, ठीक है। कैलिक्स कितने हैं इनके पास, कैलिक्स कितने हैं इनके पास, 3 प्लस 3। अभी मैं इसकी कहानी समझाती हूँ आपको क्या है, ठीक है। और ये 3 प्लस 3 एक दूसरे से फ्यूज है, ठीक है। आप ध्यान समझना, इनके पास ये जो कैलिक्स मैंने आपको लिखा है ना, ये लिखना ही नहीं चाहिए मुझे, क्यों वो अभी आपको समझाती हूँ। देखो कभी-कभी हम सेपल और पेटल में डिफरेंस करना कर नहीं पाते, या कभी-कभी सेपल और पेटल होता ही नहीं, उनके जगह पर उनकी जगह कौन ले लेता है, उनकी जगह पर ले लेते हैं पैट, अ, टेपल्स, ठीक है। कभी-कभी कुछ-कुछ प्लांट में सेपल और पेटल पाए ही नहीं जाते, तो उनकी जगह कौन ले लेते हैं, टेपल्स, ठीक है। तो the whorl of tepal is called as perianth. पढ़ाया है मैंने आपको ये चीज पेरियंथ के बारे में। कभी-कभी flower में सेपल और पेटल नहीं पाए जाते, उनकी जगह पर उनकी प्लेस पर क्या पाया जाता है, टेपल्स पाए जाते हैं। तो ना तो हम सेपल लिख सकते हैं ना तो हम टेपल, अ, पेटल लिख सकते हैं, हम उसको क्या लिखते हैं, perianth. Perianth is what, is it is the whorl of tepal. पढ़ाया मैंने आपको, ठीक है। लिलिएसी के ये कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, ये आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है, फिर मुझे मत बोलना मैडम आपने बताया नहीं था, ठीक है। So whorl of tepal is called as perianth. Liliaceae family has the characteristics to present to be as perianth family. अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए किसमें पेरियंथ होता है तो आपको बताना पड़ेगा। इन पे पेरियंथ होता है 6, पर वो 6 होते हैं 3 अंदर और 3 बाहर। पेरियंथ होते हैं 6, 3 अंदर और 3 बाहर, और ये 6 एक दूसरे से जुड़े होते हैं। ऐसा नहीं होता कि 3, अगर देखो 3 जुड़े होते एक दूसरे से, फिर 3 जुड़े होते एक दूसरे से, तो हम ऐसा लिखते हैं, पर यहाँ पर हम ऐसा लिख रहे हैं मतलब 6 एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। एंड्रोशियम कितना है, ये भी 6 है, पर ये भी अंदर वालों के साथ 3 जुड़े होंगे, बाहर वालों के साथ भी 3 जुड़े होंगे, पर ये जुड़े किससे हैं, देखो ध्यान समझना। What is the epipetalous condition? When the stamen is attached with the petal, this is called as epipetalous condition. ठीक है, अब ये पढ़ाया था मैंने आपको epiphyllous condition, when the petal, uh, androecium stamen attached is called, uh, attached with the perianth. ठीक है, इसमें क्या होता है, ध्यान से समझते जाइएगा सब क्या बोल रही हूँ मैं। इसमें जो एंड्रोशियम होता है वो इन टेपल से अटैच होता है। डन हो गया, इतनी बात क्लियर हो गई मेरे बच्चों को, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। 3 प्लस 3, ठीक है।
इसके में तीन के मल्टीपल होंगे तो उनके पास गाइनोशियम क्या है, तीन है, वो भी जुड़े हुए हैं पिस्टल, और ये सुपीरियर ओवरी है। डन, ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला है। एग्जाम्पल रटवाती हूँ, फिर फ्लोरल डायग्राम, ओह फिर फ्लोरल डायग्राम दिखाती हूँ। देखो फिर पहले फ्लोरल डायग्राम एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखो <clears throat> क्या पढ़ाया था मैंने, एपिसेपलस, एपिपेटलस, एपिफाइलस। अगर टेपल से जुड़ा है स्टेमन एपिफाइलस, पेटल से जुड़ा है एपिपेटलस, सेपल से जुड़ा तो एपिसेपलस, ठीक है। अब होता क्या है, लिलिएसी फैमिली में कंडीशन है कि इसमें जो स्टेमन होते हैं वो टेपल से जुड़े होते हैं। The whorl of tepal is called as perianth. Perianth is the characteristics of Liliaceae family. चारों फैमिली जो आपको पढ़नी है उन तीनों में तीन डाइकॉट है, पर एक यही सिर्फ मोनोकॉट होती है। सेम कंडीशन इसके में जो, अ, टेपल्स होते हैं वो तीन अंदर और तीन बाहर होते हैं, तीन अंदर तीन बाहर, तो हम एक लाइन में तो है नहीं, तो हम उसको थ्री प्लस थ्री लिखते हैं। और तीनों एक दू-, छह एक दूसरे से जुड़ी हुई है तो हमने ब्रैकेट लगा दिए। तीन तीन का ग्रुप होता है तो हम अलग अलग ब्रैकेट लगाते हैं, तीन के आगे। इसमें एंड्रोशियम जो है वो थ्री प्लस थ्री है, पर वो जुड़ा किससे हुआ है, टेपल से जुड़ा हुआ है, तो हमने ये, अ, अ, जो है ऊपर की ओर ज्वाइंट लगा दिया। इसमें थ्री पिस्टल्स हैं जो कि जुड़े हुए हैं। अगर थ्री पिस्टल जुड़े हुए कंडीशन है तो ये कौन सी कंडीशन होती है, सिनकार्पस, सिनकार्पस। अगर सेपरेट होते तो ये कौन सी कंडीशन होती है, एपोकार्पस। पढ़ाया मैंने आपको। चलिए सुपीरियर ओवरी। अब इसके पहले मैं आपको एग्जाम्पल रटवाती हूँ, ठीक है। उसके लिए देखिए, दो लड़कियां थी, ठीक है, आ, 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 टू गर्ल्स थी, दो लड़कियां थी, ठीक, दो लड़कियां ऐसा लिखते हैं, ये नहीं, ओहो ये क्या हो रहा है यार, चलो देखते हैं। कोचीन में, कोचीन एक जगह है, ठीक है, कोचीन में दो लड़कियां रहती थी, ठीक है, दो गर्ल्स रहती थी, जिसमें से एक गर्ल का नाम था ट्यूलिप, ठीक है, और एक गर्ल का नाम क्या था बच्चों, ध्यान से तुम समझो। देखो ये क्या है, this is the trick to learn about the, uh, क्या कहते हैं एग्जाम्पल्स, ठीक है। अगर आप इसको याद नहीं करोगे तो फिर सीधी बात है कि आप कुछ भी, ये भी मत पढ़ो, वो भी मत पढ़ो, कुछ मत पढ़ो, सीधे बुक उठाओ और सारे एग्जाम्पल रट्टाफिकेशन शुरू करो, ठीक है। ये ट्रिक बता रही हूँ कि कैसे याद करना है। अगर वो नहीं याद कर पा रहे हो तो फिर सीधे याद कर लो। देखो किसी को कान ऐसा पकड़ो तो सीधे समझ में आता है, किसी को कान ऐसा पकड़ो तो सीधे समझ में आता है, ठीक है। अब तुमको, अ, देखना है कि तुम कान ऐसे पकड़ोगे या तुम कान ऐसे पकड़ोगे, ठीक है। तो दो लड़कियां थी, एक का नाम था लिली, एक का नाम था ट्यूलिप। अब लिली है तो लड़कियों का ही नाम होगा, है ना। अब तुमने तो नहीं सुना होगा कि लिली नाम का कोई लड़का होगा, है ना। लिली होगी तो लड़की होगी, तो लड़कियां लिख दिया मैंने। कोचीन में दो गर्ल्स रहती थी जिनका नाम था लिली और ट्यूलिप, ठीक है बेटा, ठीक है, ध्यान समझो।
इनको करना था बहुत ग्लो, ठीक है, नहीं ऐसा लिखते हैं इसको और ऐसा बनाते हैं। ये दो, ये दोनों जो लड़कियां थी ये बहुत ही ग्लो करती थी, ठीक है, ये बहुत ही ग्लो करती थी, ठीक। पर इनको बनना था अप्सरा, ग्लो करने से इनका काम नहीं चलेगा, इनको क्या बनना था? अप्सरा, अप्सरा। अब अगर अप्सरा बनना है तो किसी ने इनको क्या सलाह दी कि भैया एलोवेरा लगाओ, एलोवेरा लगाओ और अनियन खाओ, ठीक है, एलोवेरा लगाओ और अनियन खाओ। इनको किसी ने सलाह दे दी, बस खत्म खत्म, एग्जाम्पल रट गए। दो लड़कियां थी जो कोचीन में रहती थी, कोचीन से याद रखना कॉल्चिसिन, कॉल्चिसिन, ठीक है, ये माइटोसिस अरेस्ट कर देता है और इसका फंक्शन आप पढ़ लेना और क्या है इंपॉर्टेंट। अगर देखो ध्यान से समझना मेरी बात, अगर एनसीईआरटी में एग्जाम्पल दिया हुआ है तो उसके फंक्शन आने चाहिए। अश्वगंधा हो गया, ठीक है, और बेलेडोना हो गया, ठीक है, टोबैको हो गया, इनसे क्या हानियां होती है। देखो ट्वेल्थ में आपके लिए मेडिसिनल प्लांट है, उनका यूज मैं आपको पढ़ा दूंगी, उसमें कोई टेंशन नहीं है, आप ट्वेल्थ के लेक्चर होंगे तो देख भी लेना। पर मैं आपको बताऊं कि अगर एग्जाम्पल है तो उसका फंक्शन बनना चाहिए, जो नहीं बनेगा फंक्शन तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकती, तो आप इनके फंक्शन देख लेना। कोचीन में दो लड़कियां रहती थी, ट्यूलिप और लिली, ठीक है, तो इसका एक एग्जाम्पल हो गया ट्यूलिप और इसका एक एग्जाम्पल हो गया लिली। कोल्चिसिन इसका एक एग्जाम्पल हो गया, डन। ये कौन से प्लांट होते हैं? ऑर्नामेंटल प्लांट, सुंदर दिखते हैं ये, ठीक है। इनको करना था बहुत ग्लो, ये बहुत ग्लो करती थी, ठीक है, तो इसका एक और एग्जाम्पल हो गया ग्लोरियोसा, ग्लोरियोसा, ठीक है, ठीक। और पर इनको बनना था अप्सरा, तो इसका एग्जाम्पल क्या हो गया? एस्पेरेगस। एस्पेरेगस हम लोग खाते हैं घर पे, एस्पेरेगस, ठीक है। तो इनको बोला किसी ने कि भैया एलोवेरा लगाओ और अनियन खाओ, तो इसका example aloe vera and onion, ठीक है, डन। तो इसके अपन लोगों ने क्या याद कर लिए बच्चों, क्या याद कर लिए बोलो, क्या याद कर लिए? इसके एग्जाम्पल भी हमको रटा गए। अब इसके एग्जाम्पल रटाने से पहले बच्चों मैं आपको सारी फैमिलीज पढ़ा रही हूँ, तुम टेंशन नहीं लेंगे, पर इसका थोड़ा सा मैं आपको ना सेपल और पेटल का अरेंजमेंट दिखा देती हूँ, तो मेरे दिल को चैन आएगा। देखो क्या पढ़ा हम लोगों ने, ध्यान से समझना। हम लोगों ने पढ़ा, ध्यान से देखते जाएंगे, हम लोगों ने पढ़ा, यहाँ पे आ जाओ, हम लोगों ने पढ़ा कि इनके पास पेरियंथ थ्री प्लस थ्री, मतलब इनके पास टेपल है छह, जो तीन प्लस तीन है। तीन प्लस तीन में तीन टेपल बाहर की ओर, तीन टेपल अंदर की ओर। बाहर कौन सा दिख रहा है? वन। बाहर कौन सा दिख रहा है? वन। ये बाहर दिख रहा है वन टू एंड थ्री। अंदर कौन सा दिख रहा है? One two and three. Floor axis सब जगह बनाने में मैं भूल भी गई होंगी। अब इसमें मैंने आपको क्या बताया कि यहाँ पर कहानी है कि जितने स्टेमन है उन सभी टेपल से जुड़े हुए हैं, तो तीन अंदर सेपल हो, तीन अंदर स्टेमन होंगे, तीन बाहर होंगे इनके साथ। तो देखो तीन बाहर वालों के साथ एक दो और तीन, अंदर वाले के साथ एक, दो और तीन, तो तीन इनके पास स्टेमन है। इसके में जो पिस्टल है वो कितने हैं, तीन हैं और तीनों चैम्बर्ड वाले हैं, तो हमने क्या बोला, तीन है, सिनकार्पस कंडीशन है और सुपीरियर ओवरी है। डन हो गया फ्लोरल फार्मूला। मैंने इसलिए बना के बताया नहीं क्योंकि ये अरेंजमेंट बनाने में कहीं पे मैं गड़बड़ हो सकती है। देखो जिस भी बच्चे को अगर आज समझ में नहीं आ रहा है मुझे बताएगा, मैं नेक्स्ट क्लास में जब मैं आऊंगी तो मैं रिविजन कराऊंगी, तो टेंशन ना ही लेना, ठीक है। अब बेटा ब्रेसिकेसी पढ़ाने से पहले, ब्रेसिकेसी पढ़ाने से पहले मैं तुमको अभी तक मैंने जितना भी फैमिली पढ़ाया है वो एक बार रिवाइज कराऊंगी। चलो आ जाओ आ जाओ, मैंने कहीं से कुछ नहीं लिया है, मैंने सीधे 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 मैंने आपके एनसीईआरटी से चीजें उठाई हैं। देखो various morphological features are used to describe the flowering plant. The description has to be brief in a simple scientific language present in a proper sequence. अगर मुझे बोलना है कि एक flower है, चार सेपल, पांच पेटल, फलाना ढमका, तो एक फार्मूला बना लो ना, प्रॉपरली सीक्वेंस होगा। The plant is described beginning with the habit, vegetative character, root, stem, leaves, floral character, inflorescence and other floral part. After describing various part of the plant, floral diagram and floral formula presented. जब हमने बता दिया, सबसे पहले हम लोग, हम लोगों ने क्या पढ़ा था बचाओ, बताओ बच्चों, हमने flower पढ़ा था ना, उसके बाद हमने फ्लोरल डायग्राम, फ्लोरल फार्मूला पढ़ा कि नहीं पढ़ा, है ना, तो उसके बाद ये सारी चीजें हम लोगों ने बनाई, ठीक है। फ्लोरल फार्मूला को हम कुछ सिंबल से डिनोट करते हैं, ये पढ़ाया है मैंने, ठीक है। देखो फ्लोरल फार्मूला को सिंबल से कैसे रिप्रेजेंट करता है, अच्छा ये मैंने पहले बताया था, ब्रैक्ट और ई ब्रैक्ट बताया था ना कि कई बार ऐसा होता है कि flower के नीचे कुछ ऐसा लीफ लाइक अरेंजमेंट होता है, इसे कहते हैं ब्रैक्ट, होगा ब्रैक्ट तो ब्रैक्टेट, नहीं होगा तो ई ब्रैक्टेट, ई बी आर लिख देते हैं, ठीक है। Bracteate, K stand for calyx, C stand for corolla, P stand for perianth, A for androecium, G for gynoecium, G नीचे का arrow is the superior ovary and G ऊपर का ओवर इंफीरियर ओवरी। ऐसा साइन है तो फॉर मेल, नीचे प्लस है तो फीमेल, दोनों है तो बाइसेक्सुअल, प्लस गोल लगा हुआ है तो एक्टिनोमॉर्फिक, परसेंटेज लगा है तो जाइगोमॉर्फिक, ठीक है। Okay, fusion is indicated by, ठीक है, enclosing figure within the bracket, ठीक है। फ्यूजन को हम कैसे दिखाते हैं, फ्यूजन को अगर हमको दिखाना है किसी का तो हम क्या दिखाते हैं, फ्यूजन को दिखाना है तो हम किसी में ब्रैकेट लगाते हैं, ठीक है। और अगर हमको किसी का एडिशन दिखाना है तो हम लाइन दिखाते हैं। जैसे कि हमने क्या दिखाया कि हम पेरियंथ से एंडोशियम जुड़ा हुआ है तो हम क्या दिखाते हैं, लाइन दिखाते हैं, ठीक है। ये बता रहा है floral diagram provides information about the number of parts of flower, their arrangement and relation by, uh, relation they have with another, ठीक है। Next, position of mother axis with respect to the flower is represented by the dot top on the floral diagram, ठीक है। Calyx, corolla, androecium, gynoecium are drawn in the successive whorls, calyx being outermost and gynoecium being center. ये भी पढ़ा दिया मैंने आपको। Floral formula show the cohesion and adhesion within the parts of whorls between the whorls, ठीक है। जुड़ना और नहीं जुड़ना बताता है फ्लोरल फार्मूला से, ठीक है। सबसे पहली फैमिली जो है वो हम पढ़ रहे हैं फिबिसी।
फेबेसी को हम लोग पहले क्या कहते थे? पेपिलियोनेशी। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, पेपिलियोनॉइडी, ठीक है। इवन उसका जो फ्लोरल डायग्राम उसको हम कहते हैं पेपिलियोनेशियस फ्लोरल डायग्राम, तो ये भी याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। Sub family of Leguminosae distributed in all over the world. भैया दाल खाए बिना तो जीवन किसी का नहीं चलना, दाल रोटी खाओ प्रभु के गुण गाए, ठीक है। वेजिटेटिव कैरेक्टर देखो <clears throat> क्या आना है क्या नहीं आना है इसमें, ये भी पूरा एनसीईआरटी का देख लेना। वेजिटेटिव कैरेक्टर मतलब कि उसका लीफ कैसा है, उसका रूट कैसा है, उसका स्टेम कैसा है, उसका अरेंजमेंट कैसा है, बस यही है, ठीक है। ये कैसे होते हैं, कभी आपने बहुत बड़ा ट्री नहीं देखा होगा, थोड़ा बहुत ट्री बनते हैं, शर्ब्स हर्ब्स, रूट में रूट नॉड्यूल होते हैं, स्टेम उनका खड़ा होता है और, अ, मटर वटर का चढ़ भी सकता है, ठीक है। Leaves alternate, pinnate, simple, leaf base pulvinate फूला हुआ रहता है, स्टिपुलेट छोटे छोटे स्टिप्यूल्स होते हैं, वेनेशन रेटिकुलेट नहीं आएगा, ठीक है, पहले ही बता दे रही हूँ मैं। फ्लोरल कैरेक्टर रेसिमोज होता है जिसका फ्लोरल एक्सिस बढ़ता ही जाता है, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंट चीजें शुरू होंगी। flower कैसा है? बाइसेक्सुअल, मेल और फीमेल एक में। जाइगोमॉर्फिक इंपॉर्टेंट। चारों फैमिली की जब हमने कंपैरेटिव स्टडी की तो मैंने सिर्फ आपको फेबेसी में ही परसेंटेज का साइन बताया, बाकी सब में प्लस के आगे सर्कल लगवाया। बोला ना मैंने, ये पढ़ाया ना मैंने आपको, है ना। तो बाकी सारे कैसे एक्टिनोमॉर्फिक, पर ये फैमिली कैसी जाइगोमॉर्फिक, ठीक है। इनके पांच पेटल्स हैं, ठीक है, कैलिक्स सॉरी पांच सेपल पांच पेटल, ठीक है। इसके में कैसे हैं ये बोलो, पॉलीएंड्रस हैं या पॉलीसेपलस हैं या गैमोसेपलस है? गैमोसेपलस, ठीक है, जुड़े हुए हैं। इसका एस्टिवेशन नहीं आएगा, अगर आएगा तो याद रखना कि वेलवेट है, ठीक है। एस्टिवेशन आएगा कोरोला का, ठीक है। पेटल है पांच, पॉलीपेटलस कंडीशन है, ठीक है। पॉलीपेटलस है, अलग अलग पेटल है पर एक नीचे से जुड़ा हुआ है। पेपिलियोनेशियस है, इसमें एक सबसे बड़ा वाला होता है स्टैंडर्ड, ठीक है, दो किनारे किनारे वाले विंग और सबसे सामने वाले होते हैं कील, और कील जो होते हैं वो जुड़े हुए होते हैं। ऐसे एस्टिवेशन को हम कहते हैं वैक्सिलरी एस्टिवेशन, ठीक है। तो ये आपको याद रखना, पॉलीपेटलस मतलब कि ज्यादा हो सकते हैं एक से, ठीक है। अब आते हैं हम लोग एंड्रोशियम। एंड्रोशियम है टेंट, जिस डाइडल्फस कंडीशन है, पॉलीएंड्रस कंडीशन नहीं है, डाइडल्फस कंडीशन है। डाइडल्फस का मतलब ये है कि दो ग्रुप्स में पाए जाएंगे, ये पढ़ाया मैंने आपको एंड्रोशियम, नौ एक ग्रुप में और एक अलग ग्रुप में, ठीक है, ओके। एंथर डायथिकस है मतलब दो चैम्बर का है anther, okay. Gynoecium ovary superior है, मोनोकार्पलरी है, एक ही पिस्टल है इसके में, ठीक है। जीवन ऐसा शो करते हैं, सुपीरियर ओवरी है तो ऐसा शो करेंगे, ठीक है। यूनिलॉकुलर मतलब कोई चैम्बर नहीं है, ठीक है, पर एक ही चैम्बर के अंदर बहुत सारे ओव्यूल पाए जाएंगे। डन। इसका स्टाइल सिंगल होता है, सिंगल ऐसा डंडी वाला। डन। फ्रूट है, लेग्यूम होता है, सीड होता है और नॉन एंडोस्पर्मिक होता है, क्योंकि आपको पता है कि ये डाइकॉट सीड्स होते हैं ज़्यादातर और डाइकॉट में एंडोस्पर्म नहीं होता। फ्लोरल फार्मूला देखो, जाइगोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल, कैलिक्स पांच फ्यूज, कोरोला में स्टैंडर्ड एक, विंग दो, कील दो फ्यूज, एंड्रोशियम दस हैं, पर दस में नौ फ्यूज एक नहीं है, सुपी ओवरी एक है, मतलब कार्पल एक है और वो एक है और ओवरी सुपीरियर। डन हो गया फेबेसी, डन। एग्जाम्पल देख लो। अब क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा, ये मकोई का डायग्राम है, this is the diagram of मकोई, ठीक है। अब ऐसा कैसे मकोई नहीं, ये तो पी का है, सॉरी पी का है, ठीक है। तो आपको ना ये पी का तो डायग्राम देख के समझ में आ ही जाएगा। ये डायग्राम देख के आपको चार फ्लोरल फॉर्मूला लिखे होंगे तो आपको फ्लोरल फॉर्मूला आइडेंटिफाई करने आएगा। फ्लोरल फॉर्मूला दिया होगा तो आपको एग्जाम्पल आइडेंटिफाई किया होगा, फ्लोरल डायग्राम दिया होगा तो आपको एग्जाम्पल आइडेंटिफाई किया रहेगा, आपको एग्जाम्पल दिया होगा तो फ्लोरल डायग्राम आइडेंटिफाई करने के लिए आएगा। तो you should very consistent about these two, these four families. बेटा इन चारों फैमिलीज में से कुछ भी आ सकता है और एग्जाम्पल लर्न करने का ट्रिक भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। देखो ये पी प्लांट है, देखो कैसे बनाया है, ये बनाया सेपल और सेपल सारे फ्यूज है, ठीक है। ये बनाया इनने पेटल, पेटल में एक बड़ा बनाया, फिर विंग बनाया और फिर कील बनाया जो कि फ्यूज किया। डन हो गया, ठीक है, ओके डन। आगे बढ़े, ओके। फेबेसी का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़ा है मैंने आपको, अभी देखना आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। देखो many plants belonging to the family sources of pulses. एक फार्मर ने क्या उगाई थी सबसे पहली, पल्सेस, ठीक है, और क्या अरहर मूंग सारे दालें ही हैं, ठीक है, और क्या उगाया था सोयाबीन, और क्या उगाया था ग्राउंडनट। डन है। एक दूसरे वाले फार्मर ने क्या उगाया था, एग्जॉटिक चीज इंडिगोफेरा मतलब नील। एक जो थका हारा किस्मत का बेचारा लेचारा सारा जो है जितने भी सारा, वो सारा एक फार्मर ने क्या उगाया, भरी धूप में फाइबर उगाया। तो भरी धूप से याद रखना सन हेम्प, और वो होता क्या है फाइबर, ठीक है। पर वो जब बाजार गया तो उसकी फाइबर जो है बहुत ही, उसका जो क्रॉप था बहुत सस्ता बिका। तो वो सस्ता क्रॉप जो है वो ये जो इसने क्रॉप उगाई थी किसान ने, ये फॉडर के रूप में भी इस्तेमाल हो सकती है, और बाजार गया तो इसलिए वो सस्ती भी बिकी। तो सस्ती ससबेनिया ट्राइफोल को हम फॉडर की तरह यूज कर सकते हैं, या ऐसा लिख सकते हैं कि जब वो बाजार गया तो उसकी क्रॉप बहुत सस्ती बिकी तो उसने उसे फॉडर की तरह इस्तेमाल किया, ऐसा भी याद कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जब ये जो नील वाला आदमी था, फार्मर था, जब ये बाजार गया तो इसके जो क्रॉप थी बहुत महंगी बिकी थी, इसलिए उनने ऑर्नामेंट्स खरीदे अपने बी के, बीवी के लिए, तो स्वीट पी और ल्यूपिन बताया। और ये वाला जिसने दाल उगाए थे ना बहुत महंगा बिका ना तो बहुत सस्ता बिका, तो उसने मेडिसिन खरीद ली जिसका नाम था मुलाटी। यही पूरे एग्जाम्पल मैंने आपको बताया ना, कुछ अलग से तो नहीं बताया ना, रट जाएगा बेटा, रट जाएगा, गारंटी है मेरी, ठीक है ना। सोलिनेसी देखते हैं हम लोग, आ जाओ सोलिनेसी पढ़ते हैं।
It is a large family. Commonly it is called as potato family. It is widely distributed in the tropic, subtropic, even in the temperate zone. भैया आलू तो पूरी दुनिया में खाया जाता है। वेजिटेटिव कैरेक्टर देख लेते हैं क्या है, ठीक है। हर्ब श्रब बहुत ही छोटे ट्री होते हैं, स्टेम हरा होता है, ऊपर एरियल होता है, इरेक्ट होता है, cylindrical branch, solid, hollow, hairy, glabrous, underground stem, potato is underground stem, ये हम जानते हैं। Leaves alternate, simple, rarely pinnate होती हैं। अब ये लीफ मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगी क्योंकि मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी। एक्सटिपुलेट मतलब स्टिपुलेशन नहीं होता, वेनेशन भी रेटिकुलेट है, डन है। उसके बाद फ्लोरल कैरेक्टर, यहाँ से भी सॉलिटरी, एक्सिलरी, साइमोज, ठीक है, सोलेनम, ये आप पढ़ लेना, मैंने इन्फ्लोरेसेंस अलग से लेक्चर अपलोड किया है। यहाँ से इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बाइसेक्सुअल, चारों फैमिली में बाइसेक्सुअल दिखेगा, एक्टिनोमॉर्फिक, <coughs> ठीक है। सोलेनेसी को हम पांच फ्यूज से दिखाते हैं, फेबेसी को पांच से दिखा लो, फ्यूज मत दिखाओ तो ज्यादा अच्छा है, फ्यूज दिखा भी सकते हो क्योंकि कहीं ना कहीं से तो चीजें फ्यूज हैं, पर नहीं दिखाओ तो ज्यादा ठीक है, ठीक है। ये याद रखो कि उसको नहीं दिखाओ, कोई टेंशन नहीं है। पांच फ्यूज इसको दिखा लो। देखो बाइसेक्सुअल है, सेपल कितना है पांच, यूनाइटेड है मतलब फ्यूज है, परसिस्टेंट वेलवेट एस्टिवेशन है, velvet aestivation is the most common aestivation, पर सेपल का एस्टिवेशन आता नहीं है, पेटल्स का ही ज्यादातर आता है, ठीक है। वेलवेट, सेपल और पेटल दोनों का एस्टिवेशन कैसा है, वेलवेट। वेलवेट याद होगा कि आपका सब एक ही कतार में होते हैं, ठीक है। पेटल भी फाइव है, ये भी जुड़े हुए हैं, तो पांच फ्यूज से आपको याद रखना है, ठीक है। सोलेनेसी में हम क्या देखते हैं, सोलेनेसी में मैंने आपको क्या सिखाया, एपीपेटलस कंडीशन पढ़ा है मैंने, बताया आपको, पढ़ा है ना मैंने। एपीपेटलस कंडीशन का मतलब ये होता है कि ये जो फाइव फ्यूज्ड, इनके पास क्या है, स्टेमन भी पांच है, एंड्रोशियम भी क्या है पांच, पर ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, एपीपेटलस कंडीशन, ठीक है। इसमें दो कार्पल्स हैं, ठीक है, और इनमें क्या है बेटा, दो कार्पल हैं और ये दोनों कार्पल आपस में जुड़े हुए हैं और ओवरी क्या है, सुपीरियर है। बायलॉकुलर मतलब दो उसमें चैम्बर पाए जाएंगे, ठीक है। बाकी छोड़ो। फ्रूट कैसा होता है, बेरी कैप्सूल, ये भी छोड़ो। फ्लोरल फॉर्मूला आप देख सकते हो, यही मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें से एप्पल और बना लो, फ्यूज्ड लो बना दिया, यही मैंने भी बनाया ना, डन हो गया, यही फ्लोरल फॉर्मूला दिया हुआ है। अब आपको मैंने इसको देखना, ये है आपका मकोई का, मैं को भूल गई थी, मैं ये मकोई का, ठीक है, ठीक है। तो ये भी चीज देखो, पांच सेपल हैं जुड़े हुए हैं, पांच पेटल से जुड़े हुए हैं, ठीक है। एंड्रोशियम किससे जुड़ा हुआ है, स्टेमन किससे जुड़ा हुआ है, पेटल से। तो देखो पेटल से जोड़ के बनाया। दो चैम्बर की ओवरी है, ठीक है, दो पिस्टल्स, दो ग्रुप ऑफ पिस्टल्स दिख रहे हैं ना इसमें आपको, ठीक है, ओके। तो ये सिनकार्पस कंडीशन होती है, ओके। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस यहाँ पर आ गए। Many plants belonging to this family is a source of food, ठीक है। जैसे सोर्स ऑफ फूड में मैंने आपको क्या पढ़ाया था, सबसे पहले मतलब सोलन नाम का एक आदमी था जो बेल बजाता, अश्व, जिसका नाम था अश्विन, बहुत ही मोटा था वो, इसलिए लोगों ने बोला कि तुम बेल बजाओ, बेल बजाओ कोई तो यही तुम्हारे लिए मेडिसिन है, कहीं दिया होगा अश्वगंधा, बेलेडोना, ठीक है, बेल और अश्विन नाम का आदमी, मेडिसिन है ये मैंने आपको बार बार बताया। फिर उसने बनाई एक दिन सब्जी, किसकी, आलू बैंगन टमाटर की, ठीक है, और उसने खाया उसे मिर्ची के अचार के साथ, तो स्पाइसेस चिली, ठीक है। इतने में आई उसकी मम्मी मकोई, जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑर्नामेंट पहनी थी, तो उसने अश्विन को पीट दिया, पिटूनिया, जिससे अश्विन को गुस्सा आ गया और वो जाकर टोबैको पीने लगा, जो कि फ्यूम उड़ाने लगा, which is a fumigatory plant. Clear हो गया ना मेरे बच्चों को, क्लियर हो गया ना? लिलिएसी चारों फैमिलीज जो आपको पढ़नी है उसमें तो भैया तीन फैमिली आपकी डाइकॉट है, ठीक है, एक है मोनोकॉट, ओके, ये क्या है, मोनोकॉट, ठीक। चलो, commonly called as lily family, ठीक है, मोनोकॉटिलिडन फैमिली है, ठीक है, वो पूरी दुनिया में पाई जाती है। आगे देखते हैं, ये हर्ब्स होती हैं, ठीक है, बल्ब्स कॉर्न्स, मतलब बल्ब्स कॉर्न्स, लहसुन प्याज, ये सब बल्ब्स कॉर्न पढ़ा चुकी हूँ मैं। Leaves mostly basal, alternate, linear, exstipulate, parallel venation, ये सारे वर्ड्स जो है ना, ये सारे वर्ड्स मैं अभी एक्सप्लेन नहीं करूंगी because I am here to teach you the floral formula and floral diagram. I am not going to talk about the parallel venation, ठीक है, basal, alternate leaf, what is stipulation, ये सब आपको मैंने ऑलरेडी लीफ में पढ़ा रखा, आप देख लेना, ठीक है। इनफ्लोरेसेंस, सॉलिटरी साइमोज, ठीक है, ये भी आप देख लेना। फ्लोरल बाइसेक्सुअल, एक्टिनोमॉर्फिक, पेरियंथ। पेरियंथ देखो, टेपल कितने, six, three plus three, three plus three मतलब तीन अंदर तीन बाहर, ठीक है, पर ये छह एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ओके, वेलवेट एस्टिवेशन है, ठीक है। एंड्रोशियम का मतलब क्या होता है, एंड्रोशियम का मतलब ये होता है कि एंड्रो, एंड्रोशियम मतलब स्टेमन यार, है ना, ये भी थ्री प्लस थ्री है, ठीक है, इसे कहते हैं एपिटेपलस कंडीशन, ठीक है, एपिटेपलस कंडीशन, एपिफाइलस बता दिया था क्या मैंने, सॉरी, एपिटेपलस कंडीशन, ठीक है, एपिटेपलस कंडीशन मतलब टेपल से जुड़ा हुआ होगा, ठीक है। नाउ एपिफाइलस नहीं, एपिटेपलस, ओके। गाइनोशियम, ठीक है, गाइनोशियम कैसा होता है, तीन कार्पल होते हैं पर तीनों कार्पल जुड़े होते हैं, ओवरी सुपीरियर होती है और तीन चैम्बर वाली होती है जिसमें बहुत सारे वो होते हैं, क्या, ओव्यूल्स। फ्रूट कैप्सूल वाला होता है, सीड एंडोस्पर्म मतलब एंडोस्पर्म पाया जाएगा, ये इसका फ्लोरल फॉर्म है, ये ब्रैक्टेट होता है, ठीक है, ये कैसा होता है, ब्रैक्टेट होता है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला जो मैंने अभी आपको लर्न कराया दिया, ठीक है। अब जितने भी आ, जैसे कि आ, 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 जैसे कि मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाह रही थी जो कि मुझे अभी आपको बतानी है। देखो मैं flower का एक वो देख रही थी मैं, ओके, देखो अलग अलग टाइप के flower के वो दिए होंगे, वो आप नेट पे सर्च करना और अगर नहीं बने तो प्लीज मुझे बताना। डन हो गया, ठीक है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देखते हैं। कोचीन में कॉल्चिसीन, ठीक है, ऑटोमिनल इसका बॉटनिकल नेम है। दो लड़कियां रहती थी, ट्यूलिप और अरे यार ट्यूलिप और लिली, ठीक है, ट्यूलिप और लिली से आता, बहुत ही ग्लो करती थी, ग्लोरियोसा, ठीक है। पर उनको क्या बनना था बेटा, अप्सरा, एस्पेरेगस, वेजिटेबल है, खाते हैं इसको लोग, ठीक है। तो उनको किसी ने बोला कि भैया तुम एक काम करो, अनियन खाओ और एलोवेरा लगाओ, ये इसके फैमिली के मेंबर हैं। डन हो गया लिलियसी, डन हो गया, इतनी कहानी क्लियर हो गई आपको। चाहिए तो ये आपको एक चीज और याद रखनी है, वो देखो ध्यान से, ये ब्रैक्टेट है ना, चारों फैमिली में यही एक फैमिली है जो कि ब्रैक्टेट है। अब तुम इसको जोड़ जाड़ लो, जैसे जोड़ना है कि दो, दो लड़कियां थी तो वो कोचिन में रहती थी, बहुत सुंदर थी और बियर पीती थी, तो बियर से ब्रैक्टेट याद रखना, ठीक है। बाकी सारे ई बी आर है, ई ब्रैक्टेट है, ये याद रखना। अच्छा, इसमें कैसी कंडीशन, एपीफाइलस कंडीशन, आपके एनसीईआरटी में एपीटेपलस दी है, पर वो भी एक मतलब, मतलब मैं अभी आपको एपीफाइलस ही बोल रही थी, ठीक है, पर क्योंकि एनसीईआरटी में मैंने बोला एपीटेपलस है तो उसको छोड़ दो, पर वो है एपीफाइलस कंडीशन है, ठीक है, कि जब भैया आपका क्या नाम से स्टेमन, अ, पेरियन से जुड़ा हो या टेपल से जुड़ा हो, it is called as epiphyllous condition. Done. Bract क्या होता है, flower के नीचे एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है which is called as bract. What is stipule, leaf के नीचे एक छोटे से लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है which is leaf base के नीचे, this is which is called as stipule. Done हो गया। नाउ अब हम लोग बात करते हैं किसकी, अब हम लोग बात करते हैं एक दूसरी फैमिली की जो आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, बट let it be, चलो देखते हैं क्या है। Brassicaceae, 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 done. Brassicaceae का फेवरेट नंबर है दो, ठीक है। चलो फ्लोरल फॉर्मूला लिखते हैं। सबसे पहले ये कैसा है, एक्टिनोमॉर्फिक, ठीक है, ये कैसा है, बाइसेक्सुअल, ठीक। इसमें ना ध्यान से दो का ही दो होगा, दो का मल्टीपल होगा, याद रखना, ठीक है। इसमें कैलेक्स है फोर, ठीक, पर इसको फोर ऐसे नहीं भी लिख सकते अपन, इसको क्या करते हैं अपन टू प्लस टू लिखते हैं। क्या लिखते हैं अपन, टू प्लस टू लिखते हैं, डन। वैसे ही कोरोला को हम क्या लिखते हैं, इसको डायरेक्ट हम फोर लिख देते हैं, इसमें कोई कहानी नहीं, टू प्लस टू वाली नहीं है, ठीक है। उसके बाद कैलेक्स हो गया, कोरोला हो गया। उसके बाद हम बात करेंगे एंड्रोशियम की। एंड्रोशियम को भी हम कैसे लिखते हैं, two plus two plus four, इसमें छह होते हैं एंड्रोशियम, और गाइनोशियम होते हैं टू पिस्टल होता है जो कि सुपीरियर ओवरी। अब इसको कैसा ड्रॉ करेगा मैं वो देखो। ब्रासिकेसी बहुत ही सिंपल, बहुत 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 ही ज्यादा सिंपल फैमिली है, ठीक है। देखो इसमें बनाओ दो अंदर और दो बाहर, ठीक है, दो अंदर और दो बाहर बनाओ। इसमें दो सैपल मैंने अंदर बनाए और दो सैपल मैंने बाहर बनाए, डन। दो सैपल अंदर बनाए और दो सैपल मैंने कैसे बनाए बच्चों, बाहर बनाए, और ये जुड़े हुए नहीं है, ऐसा बनाए दो प्लस दो, एक ही लाइन में तो है नहीं, तो इससे ऐसा नहीं लिख सकते। अब हम बनाते हैं क्या बच्चों, पेटल। पेटल बनाओ चार, पेटल के साथ कोई कहानी नहीं है, ठीक है, और ये ऐसे, डन। ये क्या है, ऐसे एक ही लाइन में है, कोई अंदर बाहर नहीं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं एंड्रोशियम की, two plus four. Two plus four कैसे होते हैं, एक यहाँ पर एंड्रोशियम होता है और एक यहाँ पर एंड्रोशियम होता है, और चार बच्चों उसके अंदर होते हैं, दो तीन चार, चार उसके क्या होते हैं, अंदर होते हैं, डन। थोड़ा सा और अच्छे से बना देती हूँ मैं इसको तो और समझ में आएगा आपको। एक हो गया ये, ठीक है, एक हो गया ये, एक दो, तीन, चार उसके अंदर। डन, ठीक। और ओवरी कैसी है? ओवरी कैसी है भैया? इसमें दो पिस्टल हैं, एक बना दिया ये, एक बना दिया ये, और सिनकार्पस कंडीशन है। कैसी कंडीशन है? सिनकार्पस मतलब जुड़ी हुई कंडीशन है। डन, बस ब्रेसिकेसी डन, ब्रेसिकेसी डन, इसमें कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। ब्रेसिकेसी का एग्जाम्पल आपको लर्न करना नहीं है, पर अगर आप चाहें तो लर्न कर सकते हैं, जैसे कि टर्निप हो गया, रेडिश हो गया, ठीक है, और सरसों हो गया, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं इसके। डन, आ जाओ। अब आगे कुछ दिया हुआ है इसके क्या, तो मैं बता देती हूँ आपको। डिग्गी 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 डिग्गी, ठीक है। तो ये ब्रासिकेसी आपको क्लियर हो गया, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है ना। Done. So we are done with the four families, we are done with the four families. This is the Brassicaceae. Brassicaceae, एक बार पूरा फ्लोरल फॉर्मूला एक बार रिवाइज कर लेते हैं। ब्रासिकेसी में चार सेपल होते हैं, पर चारों सेपल एक कतार में नहीं होते, दो अंदर दो बाहर, तो उसको ऐसा लिखते हैं, पर जुड़े हुए नहीं। इसमें चार पेटल होते हैं, वो भी जुड़े हुए नहीं, एक ही कतार में, ठीक है। इसमें छह, छह, छह स्टेमन है, जिसमें चार अंदर दो बाहर हैं, ठीक है, इसलिए हम लोग इसको टू प्लस फोर लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद जो बाहर लिखते हैं उसको हमेशा पहले लिखा जाता है, जो अंदर लिखते हैं उसको हमेशा बाद में लिखा जाता है, ठीक है। और जो गाइनोशियम में दो, दो पिस्टल हैं और वो जुड़े हुए हैं, सिनकार्पस ओवरी है और सुपीरियर ओवरी है, याद रखना, ठीक है। उसके बाद हम किसका, लिली विली का तो सबका लर्न कर ही चुके हैं, ठीक है बच्चों। So this is all about the families, ठीक है, this is all about the families description. हमने चार फैमिलीज के बारे में पढ़ा, Fabaceae, Liliaceae, Solanaceae and Brassicaceae. I hope you learn and enjoyed the session. See you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। कुछ नहीं समझ में आए प्लीज let me know, मैं यहाँ आई ही इसलिए हूँ ताकि मैं आपको पढ़ा सकूँ। तब तक bye bye and thank you so much.